हूं रहा है हमी रिकॉर्डिंग का शुरू हो गई है आप करें बातिट शुरू करें आप सभी का मैं हार्विक स्वागत करती हूं डिपार्टमेंट ओफ हिंदी सस्क्रिट म्यूजिक पंजाबी SD-HD-RD Center, SD College अंबाला की तरफ से जो हमारा आज एक देस ये वेबिनार है कवीता पार्ट एवं विचार चर्चा ये हमारे कॉलेज में एक प्रोग्राम शुरू किया गया है Meet the Author प्रोग्राम हम इस प्रोग्राम के जरिए कुछ ऐसे महानुभावों के को अपने साथ जोड रहे हैं जिनका प्रोफेशनल फिल्ड चाहे कुछ और है पर वो किसी ना किसी तरह से कला और साहित्य से जुड़े हुए हैं इसी कड़ी में आज हमारी जो हमने इन्वाइट किया है डॉक्टर विने गोईल को डॉक्टर विने गोईल को जैसा आप सभी जानते हैं कि कंप्यूटर साइंस के प्रोफेसर हैं सर तो ये एक बिल्कुल ही दो विरोधा भास सी चीज़े लगती है और मैं एक चीज और दोक्टर हैं तो मैं यह कहना चाहूंगी आज जो हमारे दोनों दिगज कलाकार हमारे साथ जुड़े हुए हैं वे प्रोफेशनली दोनों ही किसी ना किसी तरह से साइंस के विध्यार्थी है और साइंस में ही प्रैक्टिस करते हैं और जो उनका शॉक है वो उन्हें यहां तक ले आया है कि आज दोनों के नाम को परीचे की जुरूरत नहीं है जैसा आप स्क्रीन पर देख रहे हैं हमारे आज के कारेक्रम के जो मुख्य अतीती हैं दंद क्वेश कोशृत जी चिनका तख्लुस नफस आमबालवी है सर को बुलाना अच्छा लगता है को शर्क जो नाम है ऑपनुझे सेगेंडरी लगता है नफस अंबालवी के मगचे अच्छा लगता है से अथि ऑपसा सबाट स्वागत है आपका इसके साथ ही जो हमारे आज की रिसोर्स परसन है, जो हमारे मुख्य वक्ता है, डक्टर विने गोईल, वे भी अगर मैं बात करूँ, यह किसी परीचे के मोहताज नहीं है, जहां तक बात आती है पेपर वर्क की और इनके प्रैक्टिकल वर्क की, इनके सब्जेक्ट नॉलेज की उससे सभी बहुत अच्छी तरह से वाकिफ हैं, पर शायद हम जैसे कुछ लोग सर की इस एक और विशेश्टा से भी वाकिफ हैं, कि सर की जो साहित्य पर बहुत अच्छी पकड़ है, सर का जो कवी घृदे है, वो एक सर का जो फ्रेंड सर्कल है, उसमें सर बहुत ज्या किया कि क्यों ना और लोगों को भी और जो हमारे विद्यारती हैं, उनको भी इसका लाग मिले, तो सर आपका भी बहुत-बहुत स्वागत है, जोक्टर वीने गोईल, अगर करिये की में बात करूँगी, तो सत्रा वर्ष का इनका अनुभव हो चुका है, पढ़ाने का जो इनका करियर शुरू हुआ, और वो अब बदस्तूर जारी है, और टीचिंग में सर ने दो हजार पांच से टीचिंग शुरू की थी सर ने, उससे पहले आप नोईडा में सॉफ्ट्वर इंजिनियर के रूप में कारे रत थे, तो आज सर अब देवी अंबाला सिटी में जो है, कम्प्यूटर प्रध्यापक के पड़ पर आसीन है, और स्टूडेंट्स का मार्ग दर्शन कर रहे हैं, सर, बहुत-बहुत स्वागत है आप दोनों दिगजों का, बहुत जादा समय मैं नहीं लेना चाहूंगी इसमें एक इंट्रोड़क्शन में, क्योंकि इंट्र जो दिया है, वो केवल मेरे विद्यार्थियों के लिए दिया है, नफसर आप जो उर्दू के बहुत ही फेमस शायर है, मैं कहूंगी विश्विख्याच शायर है, मैं चाहूंगी कि आप भी जब अपना अपना वक्तव्य देंगे, तो कुछ थोड़ा मेरे विद्याच्व जार्थियों के लिए जुरूर सर चुनाएं, अब मैं डॉक्तर आशितोश अंगीरस जी को मंच पर बुलाना चाहूंगी, कि वे विचार सूत्र इस कारेक्रम का प्रस्तुत करें, डॉक्तर आशितोश अंगीरस धन्यवाद जॉक्तर मधूद, मेरा कारे आपने काफी हद तक आसान कर दिया है, मैं आप लोगों से दो तिन बातें इस कारेक्रम की प्रिश्ट भूमी के बारे में और इस कारेक्रम का जो विचार है, उसके बारे में बात करूँगा, और कुछ वो भी बातें आपसे सांच करने की कोशिश करूँगा, बहुत संखेट में, जिसके लिए ये चीज़ें बहुत आवश्यक हैं कि इनको हम अपने रोज मर्रा के एकडेमिक लाइफ का हिस्सा बनाएं, न्यू एजुकेशन पॉलिसी में बहुत सारे परिवर्तन आ रहे हैं, और मुझे नहीं लगता है क कि हमारी टीचिंग कम्मुनिटी उनके लिए कितनी अभी तैयार हो पाई है, बातें जुरूर सुनने में आती हैं, लेकिन एक होलिस्टिक एजुकेशन और इंटर डिसिप्नरी ये जो दो कंटेप्ट उसमें इंट्रोड्यूस किये गए हैं, इसको अगर आप ध्यान से दे कि अपनी कई सारी रुचियां, कई सारी इच्छाएं रहती हैं, और वो रुचि इस बात की रहती है कि आप अधिक से अधिक क्या जाने, कैसे जाने, इसलिए हमारा इसमें एक नीची स्वार्थ आज की परिचर्चा में रहा है, कि ऐधे गुणी लोगों को हम संपर्ट करे उनको आमंत्रित करें, उनके गुणों को समझने की जो प्षमता है, हम लोग अपने में विक्सित करें। जा रहा है, किस दिशा में लिखा जा रहा है, उसके लिए भाशा किस तरह की प्रियोग की जा रही है, और कौन सी संवेदनाएं उसमें सिम्ट करके हमारे साथ आ रही हैं। उसमें से पढ़ने को मिली हैं, उनसे तो मैं यही कह सकता हूँ, कि वो किस तरह से इस सोसाइटी का, मानवी विवहार का, और भीतर जो कुछ चलता है, क्योंकि भीतर बहुत सारा समुद्र जो है, वो छलांगे मारता है, हर आपनी के भीतर, या बहुत बड़ा उसके पास आकाश भी होता है, लेकिन उस आकाश को हम कैसे काट देते हैं, कैसे सीमित कर लेते हैं, और उच्छती हुई तरंगों को हम कैसे, जो है, संभालते हैं, उन सारी बातों को वो बड़े अच्छे विवस्ते करीके से, सठीक रूप में हमारे साथ सांचा करते हैं, कविताओं के माध्यम से, और आज उस बात को हम देखने की और समझने की कोशिश करेंगे, और उनकी कविताओं के पश्चाद, हम जो भी आप लिएक के सवाल होंगे, प्रश्न होंगे, टिपनियां होंगी, बो लेंगे, और उसके बाद, डॉक्टर नफस अंभालवी जी, जो स्वें बहुत सहरीदय संभेदन शील, और जिनका वर्ल्ड विव जो है, वही बहुत मुझे लगता है कि उसको समझने के लिए भी बहुत संभेदन शीलता की अपेक्षा होगी, लेकिन उनकी टिपनी हमने अध्यक्षी टिपनी जो है, अध्यक्षी वक्तव्य उनका रखा है, ताकि एक क्रिटिकल कमेंट्स उनके आएं, और हमें ये पता लगे कि मुल्यांकन कैसे होता है, कैसे इती ही कभी कुछ बिखा जाना चाहिए, और उसमें आधी कौन सी दिशाएं, श्रोताओं के लिए हैं, कि जिससे वो उस तरफे पहुंचे, जिस तरफे कभी होता है, इससे पहले कि मैं डॉक्टर विनेची को आमंत्रिक करूं अपनी शायरी, अपनी कव दिश्टी को आप लगों के साथ सांजा करना चाहूंगा, जिससे मैं डॉक्टर विनेची को एक कभी के रूप में, एक मनुष्य के रूप में देखनी का प्रयाक्स करना चाहता हूं, और उस दिश्टी से अगर वो अपनी बातें रखें, कभीताओं के साथ-साथ वो अप कुछ एक विशेश प्रकार से चीजों को देखा होता है, और कुछ विशेश प्रकार से सुना होता है, जिसे हम शूतम और दृष्टम कहते हैं, कि एक सुनना होता है और एक देखना होता है, लेकिन एक एंगल उसमें पर्टिकुलर जरूर हर किसी का होता है, जितने लोग म होता है तो निश्चत रूप से आज उनकी कविताओं के माध्यां से हम ये तो देखने का प्रयास करेंगे ही कि डॉक्टर विने गोईल ने किस तरह से इस संसार को मानवी विभारों को संबंधों को समाज को और जितनी भी बाते हैं उनको किस दृष्टी से देखा है और कैसे उन्होंने सुना है और फिर कैसे उन्होंने जाना और उस जाने हुए को कैसे उन्होंने अभिव्यक्त किया इसके साथ साथ एक पक्ष और है जो मैं चाहूंगा कि जब वो डॉक्टर विने अपनी बात रखे हमारे साथ तो वो इस ग्रिष्टी से भी बात रखें कि ऐसे न बहुत सारी सामद्गरी बहुत सारे अनुभव इस तरह के हैं जिन्हें उसे भोगता के रूप में उसे स्विकार करना पड़ता है इंजॉयर क्योंकि एंग्रेजी की एक सीमा होती है इसलिए भोगता शब्द के लिए इंजॉयर कर दिया है आलांकि उसमें दुख सुक दोने रहा है कि कैसे वो इस सारे बातों को अपने कविता में उजागर करते रहे हैं प्रकट करते रहे हैं और तीसरा जो एक और पक्ष जो मैं चाहता हूं और उसके बाद फिर हम आमंत्रित करते हैं कि हर कभी जो है वो डूर भी होता है करता भी होता है हर मनुश्य हर कभी जो है वो एक दूर की फॉर्म में भी होता है, जब वो करता के रूपने होता है, तब वो कैसे इन सारी बातों को अपने आसपास को देखता है, अपने प्रकृति को, अपने सवभाव को, इन सब को वो कैसे देखता है, तो देखने का दृष्टिकोन, परस्पेक्टिव, और as a doer, as a noer and as I enjoy it, ये सारी दृष्टिकोनों को ध्यान में रख करके, हम सभी शोता, डॉक्टर विने गोईल जी की बात को हम सुनेंगे, उनकी कविताओं को, उन कविताओं के बारे में वो स्वेन भी कुछ टिपनी करेंगे, और उसके बाद हम लोग, जो भी सवाल-जवाब है, इसके उपर जरूर वो अपनी टिपनिया और अपना जो है, वो इसके उपर व्याक्या एक जरूर दें, और फिर बीच में जहां कहीं संभव होगा, तो मैं एक दो बाते हैं और भी बीच में आप लोगों के साथ सांचा करेंगा, तो मैं आमंत्रिक कर रहा हूं, आज के मुख्यवक्ता, डॉक्टर बिने गोईल जी को, कि वो अपने इस कंप्यूटर में जहां बिलकुल संगणकियता रहती है, बिलकुल प्रिसीजन रहता है, वहां पर इन संभेदनाओं को उन्होंने कैसे संभाला है, कैसे अभिव्यक्त किया है, कैसे विस्तार दिया है, उसक यह जूक्रिया अजटो जी मेरी आवाज लगता है, क्लियर है सबको, जी जी फिलकुल प्रियर है, आपको अपना वीडियो भी से आन कर लें, तो यज्याल्डा बेथर रहेगा, वीडियो मेरा दें सर своfire उनका वीडियो, मेरा थे जहां जरा आरहरा है, मेरा सबस्ते और गुड मॉनिंग सबसे पहले तो मैं इस्तक्वाल करना चाहता हूँ आज के हमारे मुख्यतिती डॉक्टर कमलेश कौशिक जी का जिने हम प्यार से नफस अंबालवी जी के नाम से भी जानते हैं हमारे अंबाला की शान है और अब अंबाला की नहीं अब तो पूर जाय गया है जो कि नाजायज है ऐसा नहीं होना चाहिए था क्योंकि जिस मुकाम पर आप है सर हम वहां से सिर्फ देखे सकते हैं नीचे से इतनी उपर आप हैं तो फिर्टी कॉलेज ने आदर दिया है इसको मैं आदर यह मानूँगा कि आप जैसे बड़े दिगत के साथ कम से कम मेरी फोटो शेर करने का मुझे जो है दिखाया है इनोंने इसके लिए एजडी कॉलेज वालों का धन्यवाद और मेरे करव से कुटा कि बहुत जर्रा नवाजी है आपकी शुक्रिया करना चाहूंगा डॉक्टर एंदर सिंगराना जी का प्रिंसिबल साहिबान एजड मुलदू जी, डॉक्टर विजय शर्मा जी, डॉक्टर सर्यू शर्मा जी और लीना जी जिन्होंने इस प्रोडाम को संचालित करने का काम किया है और आप सब को जिन्होंने मुझे इस लाइक समझा कि मैं आप जैसे उस्ताजों के आगे अपने कुछ रचनाएं जिसे मैं तो तुकबंदी कहता हूँ, शायद लोगों को रचनाएं लगती है या कविता या शिरोशायरी लगती है, मैं ऐसे तुकबंदी कहता हूँ क्योंकि नफस जी के आगे तो रचनाएं कहना गलत ही होगा, इसको तो मैं नहीं एक बात, ऐसा ना कहें, आप आपकी रचनाएं भी वही रचनाएं हैं, शायर छोटा बड़ा नहीं होता है, शायरी धरूर थोड़ी लेवल अलग हो सकते हैं, मगर शायर कभी चोटे बड़े नहीं होते, तो मैं बहुत यस्तकवाल करता हूँ, आपको बहुत मुबारक बात पेश करता हूँ इसके लिए, आज के दिन के अच्छा लगेगा कि हम आपकी शायरी आज सुन रहे हैं, मैं इससे पहले कभी सुन नहीं पाया हूँ आपको, मुझे बहुत अच्छा लगेगा, विल्कुल सार, तो मैं अपनी एक चोटी सी रचना पेश कर रहा हूँ, मैं अगेन बताना चाहता हूँ कि मेरा साइन्स है, तो मेरे शब्दों को, मेरे लफजों को किरपया सहन कीजिएगा, क्योंकि जितना कि मुझे आता है, उतना कि मैं लिखवाता हूँ, तो अर्ज कुछ इस तरह किया है, वो जो दिखाती है दुनिया सब को, वो जो दिखाती है दुनिया सब को, वो शेह मुझे क् नजर नहीं आती वो जो दिखाती है दुनिया सब को वो शेह मुझे क्यों नजर नहीं आती या तो मैं दुनिया को समझ में नहीं आता या दुनिया मुझे समझ में नहीं आता या तो मैं दुनिया को समझ में नहीं आता या दुनिया मुझे समझ में नहीं आती लगाते होंग कुछ खफीव सितारे चक्कर खुर्शीदे आलम के लगाते होंगे कुछ खफीव सितारे चक्कर खुर्शीदे आलम के हम तो बूंद की तरह हैं समंदर में ये सितारों की चाल हमें नहीं आती या तो मैं दुनिया को समय में नहीं आता या दुनिया मुझे समय में नहीं आता बहुत बड़ी आए लौट जाओ जिन्दगानी की तरफ लौट जाओ जिन्दगानी की तरफ कि ये चीज नायाब है बहुत लौट जाओ जिन्दगानी की तरफ कि ये चीज नायाब है बहुत जिन्दा रह के जीना जरूरी है विने जिन्दा रह के जीना जरूरी है विने ये मौत आती है जब तो ऐसे ही नहीं आती या तो मैं को दुनिया को समें नहीं आता या दुनिया बहुत बाज टूर्श जी ने दो तिन टिपणियां की थी के भार क्या है कहां से आते हैं क्योंकि हमारा सर्जेक्थ नहीं ना अर्दू है ना हिंधी है ना शेरशायी मेरी उमर अबी बैालाटी साल की है और अब Körper में हूँ और अभी गौोर्मेंट में हूँ इस से पहले ठाव जौन में था तो मैं nice कुछ खफीर सितारे जो है वो खुर्चिदा अलम के चकर लगाते थे और मुझे भी कहा जाता था कि आप भी लगाईए तो हम तो बूंद की तरह हैं समंदर में इस सितारों की चाल हमें आती तो यह भाव रोज मर्रा की जो हमारी डेली रूटीन है जिंदगी है हमारा काम है क्या थे खीर से पर आहिए तो आण Those को बात कहीं कि ए एक कहा से यह बहुत पन होते हैं तो मेरे तो इसी तरह से मैं कुछ और भी लिखा था जब मैं अमबाला में आया तो मैं पानीपत से आया था और पानीपत में मैं एक निजी इंजनिरिंग कालेज में हैड अफ डिपार्टमेंट था तो वहां का खुर्शिद आलम मैं था और कुछ सितारे जो थे वो मेरे आगे भी चचक लगाते थे और जब मैं यहां अमबाला डिय वी कालेज में मैंने जॉइन किया तो यहां पर मैं जूनियर मोस था हलाकि मुझे एक्सपेरिंस था चौदा पंदा साल का बट फिर भी मुझे जू है जूनियर का अहसास करवाया गया तो कुछ जो गुफ्तगू का सलीका था वो मुझे उसने बड़ा परेशान किया जब मैं पहली वार अमबाला आया तो मेरे ही कुछ अजीजों ने मेरे ही क यह कैसी रिवायत है यह कैसा तरीका है तो मैंने अमबाला को जो है उस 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 परसन को उस लक्ती को ना बुलके मैंने पूरे अमबाला को यह बोल दिया यह भी बुस्ता कि मैंने की थी कुछ यू कहा था मैंने अमबाला को ना आया इस शहर को गुफ्तगू का सलीका ना आ कत्रा कत्रा ही रहा उसे समंदर बना ना आया इस शहर को गुफ्तगू का सलिका ना आया कत्रा कत्रा ही रहा उसे समंदर बना ना आया ना मुस्कुराहट लबों पर ना गरम जोशी दिलों में ना मुस्कुराहट लबों पर ना गरम जोशी दिलों में ना आया, उन्हें मिलने का तरीका ना आया, कत्रा कत्रा ही रहा, उसे समंदर बनना आया तंग दिल सडकें, खुश्क मिजास गलियां, खुश्क मिजास तंग दिल सडकें, खुश्क मिजास गलियां ना आया इस शेहर को जीने का तरीका ना आया उसे समंदर बना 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 ना तो यह कुछ मेरे जो भाव थे मैंने जैसे अश्रोजी ने बताया कि यह भाव कहां से उत्पन होते थे तो मेरे साथ दिक्ट यह रहती थी क्यों मैं रहती थी क्या रहती है कि मैं जैसे की computer science का विद्यारती हूँ तो उर्दू की जो vocabulary है वो बहुत weak है और मुझे समझ नहीं आता कि इस यहां पर अगर कोई एक शब्द आना चाहिए कोई एक अलफाज आना चाहिए तो वो क्या आना चाहिए तो computer नहीं फिर मदद भी की computer से मैंने कुछ ऐसी apps या कुछ ऐसे online platforms जोईन की हूए हैं जो मुझे मदद कर देते हैं मुझे लफ़ों के असली भाव समझा देते हैं ताकि मैं उन लफ़ों को अपने रचनाओं में इस्तमाल कर सकूँ computer की मेरी एक कमजोरी कही शैरी के अंदर और इसी नहीं मुझे एक platform भी दिया ताकि मैं अपनी कमजोरी को दूर भी कर सकूँ एक मेरी रचना अगर आपकी जाद हो तो मैं सुनाना चाहूंगा जो मुझे लगता है कि मेरे हिसाब से हलागी मैंने बहुत पहले यह तीन-चार्स साल पहले लिखी थी बट मेरे हिसाब से यह मेरी अब तक की बेस्ट रचना है जितनी भी मैंने लिखी क्योंकि जो आपके दिये हैं वो वो कुछ भाव ऐसे थे जो बहुत ज्यादा मिक्स्ट मेरी जो फिलिंग्स थी उसके बाद मैंने यह रिचना जो है लिखी थी अगर आपकी जाद तो सर अगर आपकी जाद हो सर मैंने कुछ ऐसा लिखा था एक्शली मैं अगरवाल बनिया हो तो कहते हैं कि वेपार इंके फून में होता है तो इस तरह की ही मैंने कुछ दुकान सजाई थी कुछ बोली लगाई थी तो कुछ रचना इस प्रकार है कोई तो बोली लगाओ मैं समान बेच रहा हूं कोई तो बोली लगाओ मैं समान बेच रहा हूं बरसों से यूही इसकी दोर में ये सबसे सस्ती चीज़ है जो असानी से लिखने को त्यार हो जाती है इमान और किसी काम की नहीं है तो मैंने इसकी बोली लगाई कोई तो बोली लगाओ मैं समान बेच रहा हूँ वर्सों से यूही रखा था मैं ये इमान बेच रहा हूँ अदपके से रिष्टे हैं अब दुकान सजाई है तो एक आइक आइटम से काम नहीं चलेगा आइटम में बहुत हैमेरे पास बेचने के लिए अदपके से रिष्टे हैं कुछ भूले हुए से किस्से हैं एक नजर देख तो जाओ, मैं क्या बेच रहा हूँ, कुछ तूटे हुए से खिलोने हैं, कुछ बूटे हैं, जो अभी बॉने हैं, कुछ तूटे हुए से खिलोने हैं, कुछ बूटे हैं, जो अभी बॉने हैं, सस्ती ही दे दूँगा जाब, मैं अपनी जान बेच रहा हूँ, परसों से युँ ही रखता था, मैं यही नहीं दूकान में और भी कुछ है, रुसवाईयों के मसौदे हैं, यादों के कच्चे गरॉंदे हैं, जेबें अप्ट टॉले साहिब, मैं नुक्सान में बेच रहा हूँ, बरसों से युँची रखा था, मैं यह इमान बेच रहा हूँ, अब दुकान जब सजाई है, तो फिर नापतोल भी होता है, और चलो मेरी ना सही, तो तेरी ही सही, चलो मेरी ना सही, तो तेरी ही सही, पर कुछ तो रकम बढ़ाओ, मैं पूरी दुकान बेच रहा हूँ, दिल के साथ ये दर्द भी मुफ्त बेदूँगा, तो दिल के साथ ये दर्द भी मुफ्त में दे दूँगा, सोदा बुरा नहीं है बाबू, मैं जबान बेच रहा हूँ, कुदा ले लो, खुदा की खुदाई ले लो, personnage की खुदाई ले लो, शाम हो चुकी है, मैं अजान बेच रहा हूँ, बरसों से युही रखा था, मैं ये इमान बेच रहा हूँ और इसका जो लास्ट मेरा कप्लेट है, मत्ता है, वो है खंडर हो चुके इस शहर में, खंडर हो चुके इस शहर में, मैं हर जजबात बेच रहा हूँ जहां रहती थी मेरी माँ, मैं वो मकाम भी बेच रहा हूँ, वरसों से युद्धी रखा था, मैं ये इमान बेच रहा हूँ बहुत खुब, बहुत खुब, क्या बात रखसो सर ये कुछ एक तुकबंदी आपके समक्ष पेश की है, अगर वक्त है तो बताएं, आगे चलते हैं अब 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 दुबारा उजे वही बात यादा आती है जो आपके इंजॉइमेंट वाले, प्लैजर वाले, भावनाओं वाले जो शन है, जो वपल है, शिर्फ इंटेंस या नेगटीव चीज़ें या जो मन को जोड़ती हैं, वो ही नहीं मैंने कुछ ऐसा भी लिखा, जो मेरे मन के बहुत करीब है, मेरा बच्पन, मेरा बच्पन जीन में बीता है, मैं जीन से बिलॉंग करता हूँ तो मैं तो एक खाना बधोश हूँ, कभी फिरिदाबाद, कभी उशेतर, कभी अब अमबाला में दाना पानी था, तो यहां यह बस गए, तो मुझे मेरा शेहर, मुझे मेरा तुराना महॉला, मुझे मेरे ताय चाचे बड़ याद आते हैं, तो उन्हें कुछ मैंने लिखा जुगनू कुछ तितलियां पकड़ लाते हैं, वो पेड़ पर चड़ कर कच्चे आम तोड़ कर लाते हैं, के चलो कुछ जुगनू कुछ तितलियां पकड़ लाते हैं, वो पेड़ पर चड़ कर कच्चे आम तोड़ लाते हैं, वारिश बहुत हुई है, चलो कागस बनाते सब्सक्राइब जब बाइश में इदर उदर पानि में दूबर होते थे तो उनको लगता था कि हम इन की चानने वाले हैं तो पत्ते उठा के फटा किड़ों को इधर से उधर कर देते हैं तो बारिज बहुत हुई है चलो कागस की नाव बनाते हैं उठा लो पीपल के पत्ते चलो कीड़ों की जान बचाते हैं शाम हो चुकी है चलो यारों की टोली बनाते हैं वो बगल वाले बाग के शैत तूद्स कोड़के खाते हैं अच्छ वार जाओ साइकलों पे सवार हो साइकलों पे चलो मिलके रेस लगाते हैं देखें आज कौन से अंकल मीठा शर्मत पिलाते हैं आज जद्बा भी रहा नहीं गया जब बच्छे ड़क के आते थे तो पहले प्रोस वाले अंकल ही कहा देत आज कौन से अंकल मीठा शर्बत पिलाते हैं? ताओ के कंदे चड़के, यह जो मैं बता रहा हूँ, हमने किया हुआ है, हमारे ताओ, हमारे को कंदे में चड़ा के, ताओ के कंदे चड़के चलो बजार का चक्कर लगाते हैं चूरन टॉफी गटा खुलफी देखे क्या क्या दिलाते हैं पीछे मुड मुड के देखता हूं मेरे बच्पन के दिन मुझे बुलाते हैं पीछे मुड के देखता हूं मेरे बच्पन के दिन मुझे बुलाते हैं वो दिन भ हैं बलच को अखब कर देने की कौशिश कर रहा हूं। जब पासमी की अपने बच्चों को तुछ अपने बच्चों को तो सीख रहे हैं धेरी धेरे देखते हैं तो मेरी जो गुडिया है अभी दस्वी में है एक दिन तक किसी बात को लेके कुछ उदास बैटा था तो उसने का पापा बारिश आ रही है आज वार बैट तो जब किसे बात बुली तो मुझे लगा के मेरी जो संसकार को जाया नहीं लच्चों को ये पता है कि अगर आप बारिश में कुर्सी लगा के बाहर बैठे हैंगे तो काफी हद तक आपने प्रॉलम्स को टेंशन को दूर का सकते हैं तो तब मैंने एक छोटी सी रचना लिखी थी बारिश की ये बूंदें मेरे दिल को भिगो जाती हैं जिंदगी फ फिर से मुझे जिंदा कर जाती है बारिश बरस रही है जी भर के मज़ा ले लो मेरी बेटी आकर मुझे बता के जाती है ना हो अपने क्या मज़ा है जिंदगी का सांसों का क्या है बस आती है जलिया जाती है समेट लो इन बूंदों को जाया मत जाने दो समेट लो इन बूंदों को जाया मत जाने दो सुखे डंथल पर कलियां पड़ी मुश्किल से आनी हैं उम्र हो गई है बहुत समझदार काफी हो गई हो नादानियों को संभालो जनाब ये बहुत कम बाइड़ती है बहुत सही बात है तो यह वही है कि जो हमारे को रोज जो खुदा इश्वर चोटी चोटी नेमते हमारे को जो बख्षता है हम उसको नजर अंदास करते हैं और यह सोचते हैं कि कल को कुछ और मिलेगा ऐसा नहीं है आपको आज मिला है वही मदू मैम टाइम है अभी हमारे पास जी इस तर आप एक एक रिचना और सुना सकते हैं हमें तो क्या सुनाना चाहेंगे क्या सुनना चाहेंगे कुछ व्यंग के क्यों कि अगर मैं अपनी बात करूंगी सर मैं अपनी बात करूंगी तो मुझे वह बहुत पसंद है सरकी यह व्यंग आत्मक जो लेक होते हैं और जो सरकी शायरी जो व्यंग से जुड़ी होती है बहुत ही इंजॉय करते हैं हम लोग उसको तो बिल्कुल सर हम चाहेंगे कि इस तरह का कुछ जुरूर आप प्रस्तित दरें जी जी तो व्यंग का कुछ ऐसा है कि आप व्यंग जो है या तो अपने पर कर सकते हैं या अपने ही जैसे किसी पर जैसे आपकी बीवी पर या आपके अतंगनी पर क्योंकि वो बुरा नहीं मानती है और मानती है तो जो है वो मान भी जाती है तो ऐसी पास नहीं है तो अब के पास फिर आपके सासर भी जान सिर्विए मैं कर आपको अगर आपको टाक है तो शुराल के प्रिज भूमी पड़ती है पलवल तो कि पलवल से होडल है और होडल आगे मत्रा बिंदा भांग है तो कुछ उन पर लिखा था तरीके से लिखा था एक पर लूँ क्योंकि मुझे इलन नहीं था कि आप वो चीज भी मुझे बोलने के लिए बोल सकते हैं जरह एक मिर्ट तो मुझे अपनी लेकनिया याद नहीं रहती है इसमें मुझे पर पड़ेगा पांजी है तो कुछ व्यंग में लिखा था जिसमें मेरे ससराल वाले और मेरी वेटर हाफ मेरी शरीकिया है आद भी इसमें लिखा था क्या गजब का ससराल मिलो है ससर हम निवाला हम प्याला है तो क्या गजब का ससराल मिलो है ससर हम निवाला हम प्याला है थर्टी एमल उदर किया है सिक्स्टी इदर आने वाला है जा गजब का ससराल मिलो है ससर हम निवाला हम प्याला है थर्टी एमल उदर गया है सिक्स्टी इदर आने वाला है साला चिटटा पनीर खिलावे जब बैठते हैं ससराल मिलो आ है तो साली को सेवा है वो चिट्टे पनीर से होती है साला चिट्टा पनीर खिलावे च्या गजब निम्पू निचोड डाला है सोडे पर नज़र तो डालो एक्स्ट्रा बुलबुलो वाला है अब यह चीज कहां से आई एक्टली जो सोडे होते हैं वो दो तरह के आते हैं कांच की बॉटल में प्लास्टिक की बॉटल जो प्लास्टिक वाला होता है उसमें बुलबुले कम होते हैं और जो कांच वाला होत जिराए नदर तो डालो एकस्ट्रा बुलबलो वाला है पकोड़े तले हैं सलज सा म सलज मिले और ख्रोक अनेवाला जब जमाई हुए तर तो शेहंशा बनने का ब्रहम पाला है अब तीन-चार के बाद तो फिर शेहंशा बनी जाता है जब जमाई हुए तर तो शेहंशा बनने का ब्रहम पाला है सास बोली जादाना एंट धक्का दे दूंगी बाहर बीस फुट चोड़ा नाला है नशे में हाथ में जाडू पकड़ा दिया बोली लगजा कांपे जमाई सा दिवाली आने काड़ी है और घर में अरकरव जाला है बेबस निर्मल जाडू पड़े जब शेहंशा ने घरवाली को ताका निर्मंता से वो बोली अब पता चलाना किस से पड़ा पाला है शिक्स्टी सिक्स्टी के दो लगे थे शिक्स्टी सिक्स्टी के दो लगे थे अब सब उतरने वाला है बड़िजवासियों की नगरी है और कंस का बोल बाहा है मेरे ख्याल से हमारे पास समय मुझे चाहिए आगे की कारवाई मैंना हम आपकी जो पोईट्री थी आपकी रचनाय सुनकर हम हर तरह के भाव से अपने आपको लिप्ट पा रहे थे बच्वन की यादों में खो गए प्रकर्पी के साथ पहुंच गए और आज के जमाने की पार्टी के बारे में भी सुन लिया आपके मुझे तो मैं डॉक्टर नफस अंबालवी जी को अब अमंत्रित करना चाहूंगी मैं उससे पहले कुछ जो लोगों ने सुना है जो महसूस किया है मुझे लगता है कि उनकी टिपनियां जरूर ले लेनी चाहिए थाकि नफस जी सब के ऊपर बात कर सकें और यह मैं आप दोगों से सांजा करना चाहूंगा कि यह कारिकरम सर्फ इसलिए नहीं है कि हम केवल सुनके चले जाएं अपना जो एक तरह की सिंसिटाइजिशन जो है उसको करना मा姍ने करना टमीयां से अपने को तैयार आपने करना ते ज सुझ्ट में कहा था कि इसमें अपना फ्रार्थ है य Goddess तर्थ का स्टर्थ कितना है ऊश्पे निर्वर्वर करता है तो यदिनिкам Business कि मैं जानता हूं कि बहुत संवेदंशी लोग हमारे साथ जुड़े हुए हैं एक मैडम को तो मैंने बहुत दिनों बात देखा उनकी भी शाहिरी पे बहुत अच्छी पकड़ है मैडम श्रेश्था और हमारे साथ डॉक्टर रविंद्र कुमार दुप्ता जी भी जुड़े हुए हैं फिलिटिकल साइंस के हैं लेकिन शेर शाइरी के वो बहुत तो डॉक्टर विने पे कोई भी आप टिपणि करना चाहते हैं लेकिन बहुत संख्षिप्थ या कोई प्रश्मि करना चाहते हैं क्यूंकि इंट्रैक्शन जब तक नहीं होगा तो बात बंती दे मुझ तुक्टर जिसे संगीति भाग से श्री हेम भादवार जी कुछ कहना चाहते हैं जी हेम जी जी दोक्र कमाल बहुत बिने कमाल आप का आप को मैं अमर नहीं पह रहा हूं कि आप कम पूर के पास्टर है या शक्ट लब साहिते के शक्रिया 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 बहुत बहुत मज़ाया और मैं आपसे कभी मेला नहीं हूं जाता रहता है तो बहुत मज़ा आया बहुत खुब चलिए अब यह हो गया हेम जी यह बात हो गई कि अब इनसे मुलाकात आपको जरूर करनी पड़ेगी और इस आप दोनों को मिलाने के अपुड़ने हम ले सकते हैं मैडम मदूद जी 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 बारे में बहुत बात होती रहती है कॉल में और जब दर पर भी जाता हूं मैं कई बारी मिरी रिकॉर्डिंग भी रिकॉर्डिंग भी करते रहते हैं बहुत सारी गजले वो चल रही है अभी तो आपके बारे में खूब बात उखती है बहुत मज़ा है आज पहली बारी आपसे जो है वेडिनार में ऐसे शुक्रिया बहुत मज़ा है और अभी कोई किसी की कोई टिपनी नहीं ही है लेकिन आप सभी नहीं देखा कि डॉक्टर बिने गोईल ऐसे नौर ऐसे निग्जायर और ऐसे डूर उनके तीनों आप लोगों के सामने आये उनकी कवितायों के माधियं से, उनकी रचनाओं के माधियं से उनकी शब्दावली के चुनाव से आप समझ रखते हैं शब्दावलियों के जो सिलसला उन्होंने बांधा है और जिन विचारों और भावों को वो उन्होंने मिश्ण किया है वो सब आप लोगों ने देखा है महसूस किया है और निश्चित रूप से मुझे रखता है कि यह सब ने आपको बहुत and rich भी किया होगा कि इस तरह से भी जिन्दगी को देखा जा सकता है और कभी का जो वर्ल्ड व्यू है और जो उसके व्यक्तिकत देखने की अपनी limitations होती है क्योंकि हर आत्मे के limitation of knowledge, limitation of attachment यह सब रहता है लेकिन उस सब के बीच में भी अपने को जीवित रखना, अपनी संवेदनाओं को बचाए रखना उसके लिए तो बाकिर प्रशनसा के पात्र है तो मुझे लगा है कि और अब किसी की टिपनी नहीं है तो अध्यक्षिय वक्तव्य के लिए और मैं चाहूंगा कि डॉक्टर बिल्कुल critical जी कविता में और फिल्मों में जो गाहें प्रयोग किये जाते हैं इनमें क्या अंत्र करते हैं आप मुझे लगता है ये प्रश्ण जो है हम डॉक्ट साब की तरफ उचाल देंगे डॉक्टर नफस जी की तरफ बाकी उस पर हम बात में कर लेंगे तो डॉक्टर नफस जी सर आपके क्रिटिकल व्यूस मैं विशेश रूप से क्रिटिकल की इसलिए तबज्च्व रखता हूं आपसे तबख्व रखता हूं क्योंकि डॉक्टर विने गोईल जो है वो बहुत open-minded open-hearted है इस मामले में open heart है उसका दिल बहुत पुला है और अपन क्रिटिसिजम क्योंकि क्रिटिसिजम को लोग बहुत नकारात्मक रूप से देखते हैं जबकि उसका मतलब आलोचनात्मक नकारात्मक नहीं है वो विशलेशन है एक तरह का समझ तो आप जानते ही हैं तो मैं चाहूंगा कि आप बेबाक अपनी राय अपना हमारे साथ सब क साथ साथ करें सर जी बहुत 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 शुक्रिया शुतोष जी आपका और मैं आप तमाम हजरात का जो भी यहां मौजूद हैं डॉक्त विने गोयल साथ आज आप यहां मेहमान शायर हैं तो मैं आपको सबसे पहले तो बहुत-बहुत मुबारक बात पेश करता हूं श सबको अपनी बड़ी खुबसूरत और दिल की गहराईयों से आपने जो भी लिखा जो भी लिखा आपने तो अपना सर्वस्व दिया अब उसको कोई क्रिटिसम में डालें उसकी तारीफ करें उसका कुछ भी करें वो अपनी जगह है मगर आपकी नियत जो थी वो समस्त दे जी डॉक्ट सर्यो जी डॉक्ट इना जी और मेरे बहुत इच्छे प्यारे सदोस्त हैं आपको अच्छा लगता है लेकिन आशुतोर जी जिस से आलोचना पर जोर दे रहे हैं मुझे लगता है कि वो जरूर आपको दुश्मन पालने के जरूरत नहीं आशुतोर जी काफी है विना जी आपके लिए देखिए मैं ये कहता हूँ कि ठीक है आशुतोर जी तो बहुत वित्वान आजनी हैं मेरे बहुत ही प्रेवेतर भी हैं मुझे अच्छी बात ये लगती है कि वो इतने साफ दिल से कोई बात कहते हैं उसके पीछे जो नियत है वो बहुत अच्छी होती है तो इस आलोचना में भी उनकी नियत बहुत अच्छी है कि वो जरूर ये समझना चाहते हैं कि कवित्वा को किस तरह से तोला जाए हम उसे कैसे पर की चाहे नफस अंबालवी की शायरी है या विने की है या हम किसी और मनमताना की या वशीरवत स की या वालिव की या मीर की मौमिन की हम किसी की विशायरी है अलोचना जब होती है तो वह बहुत खाविले तारीफ और बहुत रिया अतराम की बात होती है वो बड़ी इसत की बात होती है अगर उसकी सही तरह से आलोचना की जाए कि हाँ इसमें ये कमी है याने कि जो आपकी रचाएं हैं वो इस लायक हैं कि खोई उस पर एक तरह कि अपनी पुर्णी देना पसंद करता है तो आलोचना हैं सभी की हुई हैं आलोचना कभी भी गलत ह होती ही नहीं साहिती का लोचना जो लोग साहिती से जुड़े वें वो ये बातें अच्छे से समझते हैं अब रही बात कि शायरी में मुझे एक शेर याद आता है कि वजल में बंदिशे अलफाज ही नहीं सब कुछ वजल में बंदिशे अलफाज ही नहीं सब कुछ इगर क कुछ चाहिए असर के लिए याने हम सब कुछ इस दाव पर ना लगाएं कि हमने कुछ चोटी मोटी पुकबंदी कर ली है विनर जी ने तो अपना पहले ही अपने कुछ सेव कर लिया कि देखिए मैं तो पुकबंदी कर दा हूँ यह बड़ा स्मार्ट ले है यह बहुत अच्छी बात है बहुत एहतराम के साथ मैं आज आपका सुन रहा था और मुझे बहुत अच्छा लगा कि आपने जो लिखा और दूसरा मैं आपकी तरफ से भी आशुतोष जी और डॉक्टर मधू और एस्टी कॉलेज की इस पूरी तमाम टीम को इस बात के लिए मुबारक बात पेश करता हूँ कि वो तमाम ऐसे अदीबों को या जो लिटरिरी लोग हैं शायर हैं उन्हें ये मौका दे रहे हैं कलाकारों को ये मौका दे रहे हैं गाने वालों को ये मौका दे रहे हैं मुजीशन्स को ये मौका दे रहे हैं कि वो अपनी बात अपने विचार अपनी कला वो सब कुछ आ आपके सामने रखें और वो पूरी दुनिया के सामने एक ब्लैक और वाइट इसमें वीडियो ग्रैफिक हो जाए और उसको वो दर्च हो जाती है एक तर यह हमारी अमबाला का इतिहास लिका जा रहा है ऐसे ही इतिहास बनते हैं तो मैं देख रहा हूँ के इतिहास कैसे बनते है एक पत्थर की भी तक्दीर बदल सकती है शर्त यह है के सलीके से समारा जाए कोई भी जो लिखना चाहते हैं जो लोग भी कूछ अच्छा लिखना चाहते हैं मैं बहुत जल्दी से शायद टौपिक मैं सीधी सीधी टिपणी से थोड़ा बचना चाहूँगा दॉक्टर भी नहीं कि क्योंकि मैं एक ही श्यार में रहता हूँ और मैं चाहता भी हूँ कि मुझे अच्छे लोगों से मेरी दोस्तियों और आश्रतोस जी चाहते हैं कि ये दोस्ति तुड़वा दी जाए इनकी नफसम्वाली से टिपणी ऐसी करवाई जाए कि तो नहीं मैं ऐसा नहीं करूँगा लेकिन हम लोग बैठे हैं हम सब एक ही रस के पुजारी हैं तो मुझे ये लगता है कि शायरी में सबसे देखिये दो चीज़ें होती हैं मैं पहले बात तो ये कह दूँ कि मैं कोई प्रोफेसर नहीं हूँ जैसे आशुतोष जी और आप सब लोग हैं आप लोग किसी भी सबजेक्ट को एक क्रमानुसार बयान करने की एक सलाहियत रखते हैं उसको एक सिस्टेमेटिक तरीके से आप बता सकते हैं लेकिन जो लोग प्रोफेसर नहीं हैं वो शायद ये काबलियत नहीं रखते हैं वो बेशब जानते कितना भी हो लेकिन उसको जो बयान करना उसको जो समझाना है उसकी सलाहियत हर किसी के पास नहीं होती तो इसके लिए मैं आप से थोड़ी से पहले ही माजरत कर लूँ कि अगर कोई चीज उपर नीचे हो जाए तो उसे मुझे मुआ कीजेगा लेकिन शायरी जो है इसमें सबसे पहले आता है आप वाट डू यू वान्ट उसे क्या कहना चाहते हैं और दूसरी चीज है कैसे कहा आपने उसे अब आप कुछ कहना चाहते हैं लेकिन क्या जो आपने लिखा जो शेर अपने लिखा इस शेर में वो बयान भी हुआ के नहीं हुआ ये एक इम्पॉर्टन बात है हम इसे कहते हैं कि आप किस तरह से बयान कर रहे हैं वो लफ़ आपके वो आपका जो अंदाज है क्या वो उस वो साफ कर रहा है आपका जो विशह है विचार है तो खयाल जो है ये बहुत important चीज होती है इसके लिए एक जीवन की बड़ी परिपक्रता की जरूरत होती है एक philosophy की एक दर्शन की बड़ी जरूरत है कि आप जो कह रहे हैं क्या वो दर्शन शास्त्र उसको सही समझता है क्या हम जिस तरह से अपनी शायरी के भी कुछ असूल है शायरी में बहुत सी चीज़े हैं हम जिनें बड़ा एहतराम के साथ देखते हैं जैसे हम दुख को शायरी में कभी भी तिरस्कृत नहीं मानते ये उसूल की शायरी के अपने उसूल हैं जैसे आपके कम्प्यूटर्स के अपने उसूल हैं संगीत के अपने सुर हैं उनको किसी सुर को किसी के साथ नहीं लगाते वैसे ही शायरी के भी कुछ बाकाइदा, कुछ असूल है तो दुख जो है वो एक बहुत ही नायाब और बड़ी ही ऐसी चीज है जिसका एहतराम होना चाहिए तो मेरे ऐसे बहुत से शेर हैं, मैं अभी बाद में उसके कुछ बात कहूंगा गम भी रोते हुए बच्चों की तरह हुए अब देखिए कि हम किस तरह से किसी चीज को एकसिप्ट करते हैं हालांके दुख किसी को पसंद नहीं है मगर शायरी जो है शायरी में बहुत से चीजें हैं जो बिल्कुल आम दुनिया की जो रवायात हैं उन से अलग है अच्छा इसके बाद आती है बात अरूज की यानि जिसको हम चंद शास्तर कहते हैं अगर आप चंद में लिख रहे हैं दो तरह से लिखा जाता है आएका आजाद कविता है एक चंद में या जिसको हम बाबहर कहते हैं बहर में लिखी जाती है अब देखिए कि जो आजाद हैं उसे अभी तक हम जितने हम एक साइंस की अगर हम बात करें कि जो scientific तरीका है, शायरी का भी एक scientific way है, उसमें अभी तक इसे मानने ताप राप नहीं हुई, कि आजाद मींस आप बिना च्छंद के कोई बात कह रहे हैं, तो उसको हम अभी तक कविता में वो शामिल नहीं हुई, हाला कि बहुत से बड़े-बड़े, हम फराख, फराख आइ, या फद अहमत फद साहब, कि फद अहमत फद तो नहीं, लेकिन हां, अब्दल्फराज की बात करदे, तो फराख साहब ने भी की, और निराला साहब ने भी इसके उपर अपनी लुखती है, सब ने, मैंने भी लिखी हैं, आजाद, लेकिन जहां तक सवाल फमाने बहुत चाहरी है, शायरी में हम च्छंद और बहर को ही मानिता देते हैं, इसलिए मेरा सभी लिखने वालों से अनुरोध है, कि कोशिश ये करें, कि आजाद लिखने से बहतर च्छंद में और बहर में लिखने की जरूर कोशिश करें. अब च्छंद और बहर क्या होती है अरूज क्या होता है ये एक थोड़ा बहुत वास्ट विश है मैं बहुत उसमें नहीं जाओगा लेकिन इसमें कुछ चीजें ऐसी हैं जैसे आप कोई चीज लिख रहे हैं एक तो तलफुज मैं अभी सुन रहा था विने जी को कि उन्होंन उर्दू तो इसमें कोई ऐसी खास बात नहीं है ये कोई आपकी कमी भी नहीं है हम जैसे भी हैं वैसे हैं अब हम उसमें थोड़ा जाने पहचाने उस चीज़ को समझें तो मुझे लगता है कि किसी चीज़ को जानना इतना मुश्किल नहीं है हमें तलाफुज जो आपका pronunciation है उसमें बहुत सोच समझ और विचार के साथ बात करनी चाहिए जैसे हम कोई बात कहते हैं आप प्रोफेसर हैं अगर आप किसी subject के वारे में पढ़ाएं और वो गलत पढ़ाने तो ये बात साफ हो जाएगी कि आपको अपने subject की knowledge बात करेंगा अगर मैं अर्दू के लफजों को घलत इस्तेमाल करूंगा तो ये बात माली जाएगी कि मुझे शाइरी वारी से कोई वास्ता नहीं है मैं अपना दून में लिखता रहता हूं वो एकसेप्ट सबको है सब मेरे दोस्तों को एकसेप्टिबल है लेकिन शाइरी को वो एकसेप्टिबल नहीं है साहित किसी का दोस्त नहीं है किसी का दुश्मन नहीं है उसका कोई वास्ता नहीं किसी से आपको वो जानते ही नहीं के आप कम्प्यूटर के प्रिवएसर हैं या आप पि-ऐच्डी हैं या आप छोटी मौटी तालिम हासिल की है साहित को इस से कुछ लेना देना नहीं है साहित तो सिरॉब वो परखता है जो आप लिखते हैं हम लोग देखते हैं कि एक लवज इस्तेमाल हो रहा था मिजाज अब हम इसको मिजाज भी बोलते हैं बहुत से लोग इसको मिजाज भी बोलते हैं बहुत से लोग लेकिन सही लवज है मिजाज तो हमें ये कोशिश करने चाहिए कि मैं सभी लोगों से एक request करूँगा कि वो dictionary ज़रूर रखें अपने पास और dictionary में हर लव्ज को देखने का चाहे आप अंग्रेजी सीख रहे हैं चाहे आप बिंडी सीख रहे हैं चाहे आप संस्कुट सीखते हैं या कोई भी जबान सीखते हैं, पंजाबी सीखते हैं, ये सब हमारी जबाने सभी पाको साफ होती हैं, बहुत पातीजा होती हैं, बहुत पूजनी होती हैं, सभी जबाने, अंग्रेजी के समय, हमें उनकी डिक्शनरीज रखनी चाहिए ताके हम उनको समझ पाएं, बेतर समझ हम यूज करते हैं आम तर बेखता हूं कि हम आज के हालातों को देखते हुए अजो आज मेरे अलफाजों को देखते हुए हम प्लूरल को और ज्यादा उसको फिर प्लूरल बनाने की कोशिश कर रे हैं लफ जो है ये सिंगलर है अलफाज उसका प्लूरल है अगर हम अलफाजों कर देंगे तो वो गलत हो जाएगा ऐसे ही हालात जो है हालत जो है वो सिंगल है और हालात जो है प्लूरल है और जब हम हालातों कर देंगे तो वो गलत हो जाएगा ऐसे ही बहुत सारे लबज हैं जो आएच कल इस्तेमाल होते हैं हम देखते हैं अखबारों में आप पढ़ें उसमें लिखा होता है बड़ा बबाल काटा जी महवर या वबाल काटा आम तरब आपको वबाल लिखा मिलेगा जबकि लफ़ है जो वबा है, वबा से ये लफ़ आया है वबाल, वबाल नहीं है वबाल है तो हमें चोटी-चोटी चीज़ों को ध्यान में रखने की जरूरत है जैसे हम दूसरे तमाम सब्जेक्ट्स की बात करते हैं जैसे ही आप एक लख गलत बोलते हैं साहित में आप एक सीड़ी नीचे आ जाते हैं हमें इसलिए इस पर बहुत ध्यान देने की जरूरा है कि हम पहले इस पर थोड़ी मश्ट करें एकसाइज करें जिसको के हम कसरत कहते हैं कुछ भी कहें आप भ्यास कहें वो हमें करनी बहुत जरूरी है कविता सिर्फ आपके जहन में किसी ख्याल के आज आने का नाम कविता नहीं ऐसा कोई इनसान नहीं है जिसके जहन में कोई ख्याल नहीं आते या अच्छे विचार नहीं आते हम ऐसे लोगों को देखते हैं जिनके पास हमसे बहुत अच्छे विचार हैं लेकिन शायरी उसको कहते हैं कि आप उन अच्छे विचारों को कैसे शब्दों में बांते हैं और कितनी उपसूर्टी से बांते हैं एक लफ़ होता है चिराख अब देखिए लफ़ है चराख लेकिन हमने इसको चिराख बना दिया है लफ़ है सर लेकिन हमने इसको सिर बना दिया है ऐसे लफ़ है फूल फूल जो है वो फूल नहीं है फूल और फूल ये दो अलग अलग लफ़ हैं तो हमें फूल तो अंग्रेजी का लब्स हो गया हम जब फूल को फूल बोलें या फूल को फूल बोलें ये बहुत उसके माणी बदल देता है हमें इन चोटी चोटी चीज़ों पर ज़रूर ध्यान देना चाहिए क्योंकि आम तोर पर जिन लोगों को इनकी नौलेज नहीं है वो इसे बहुत छोटा समझते हैं जैसे मेरे जैसा आदमी कंप्यूटर को कहें अरे भई क्या होता है लड़के को बुलाओ उसको दिखाओ बात खात्म कौन सी ऐसी बात हो गया इसमें कौन सी बड़ी चीज़ है लेकिन अगर मैं डॉक्टर विने के सामने बैटों वो कहें जी नहीं नहीं ऐसा नहीं होता है कंप्यूटर ऐसा नहीं होता कि अप लड़के को बुलाओ अपना कंप्यूटर दिखाओ उसको दो सो रुपए दो हो गया नहीं नहीं ऐसा नहीं होता है इसे समझना इतना असान नहीं तो हर सब्जेक्ट को हम अगर इस पाबंदी और इस एहतराम के साथ समझें तो मुझे नहीं लगता कि कोई वज़ा है कि हम इसे न समझ पाएं और उसमें कुछ बेतर न करें कुछ लोग बैठें हैं ये सब थोड़ा सा बोर हो जाते हैं जब हम शायरी छोड़ कर कुछ काम की बात करने लगें तो थोड़ा मुझे एक शेर याद आता है कि मौम के लोग कड़ी धूप में आ बेगें मौम के लोग कड़ी धूप में आ बेगें आओ अब इनके पिखलने का तमाशा देखें यह पूरी की पूरी जो हमारी कवायत है यह ऐसी है कि मेरा कहना यह है कि उर्दू की शायरी अगर आप उर्दू में कर रहे हैं तो उर्दू के बारे में जाने जरूर वो एक शेर आपने जरूर सुना होगा कि वो उर्टो का मसाफिर है यही पहचान है उसकी जहां से भी गुजरता है सली का छोड़ गाता है यह यह शेयर यह ही नहीं लिखे गए दरसल इसके पीछे वजह भी है हम बाइस नहों और हम नफरतों की आंधियों में बहे ना जो आजकल बह रही है हम साहित से जुड़े हुए लोग हैं महबबत की बात करते हैं और महबबत की बात ही हमें समझ भी आती है हमें वो बातें समझ नहीं आती है मुझे तो नहीं आती बिल्कुली समझ में नहीं आती मैं मानता हूँ तसलीम करता हूँ इस बाते हो और मेरा कहना बस इतना ही है कि एक शेर मुझे याद आता है कि सलीके से हवाओं में जो खुश्बू गोल सकते हैं सलीके से हवाओं में जो खुश्बू गोल सकते हैं अभी कुछ लोग बाकी हैं जो उर्टू गोल सकते हैं जबाने सभी मीठी हैं अगर हम उन्हें उसके हिसाब से उनके साथ थोड़ा न्याय रखने की कोशिश करें और उनका उनकी इज़त करें तो मुझे लगता है कि वो अपने आप आपके अंदर आती है बाकी सीधे सीधे अगर मैं बात करूं थोड़ी सी चोपी सी बात करना चा जी डॉक्टर विने गोईल ची को कि अभी आपको बहुत दूर तक जाना है आपने शायरी शुरू की है इसमें आपको कई चीजें देखनी होंगी हम कई चीजें देखते हैं शायरी के बहुत से असनाफ हैं सिन्फें हैं विधाएं हैं चीक है सिन्फ जो है एक विधा को कहते हैं जब हम विधाएं बोलते हैं तो उसको असनाफ कहते हैं तो हम तमाम तरह की जितनी भी असनाफ हैं उसमें गजल आती है नजम आती है खता आता है मरसी आता है नगमा आता है दोहा आता है कुनलियां आती है आजाद कविता आती है और तर जो है जो हम एक नसर हम बोलते हैं उर्दू में उसको नसर बोलते हैं और शायरी जो है वो पद में आ जाती है तो जहां शायरी का सवाल आएगा उसमें हमें इन सब विधाओं को ये सब विधाएं अलग-अलग तरह से इस्तेमाल होती है, अलग-अलग इनके असूल हैं, अलग-अलग नियम काइदे हैं बने हुए अब देखिए, हम शेर की बात करें, हम घजल की बात करें, उस दिन पीछे एक टॉक होई थी, उसमे एक चोटा सा टॉपिक रहे गया मैँ उसको बहुती समराइजड वे, में बहुती संक्षित रूप में उसको समेट कर आपको बता दूँ कि जो लोग भी सुन रहे हैं, घजल में हम इसमें दो मिसरे, एक शेर जो होता है, इसमें दो मिसरे होते हैं, यानि दो लाइने होते हैं, मिसरा मिन स्पंक्पिगार्गर पहला मिस्रा होता है उसे हम बोलते हैं ओला मिस्रा जो पहला मिस्रा है उसे बोलते हैं ओला मिस्रा और जो दूसरा मिस्रा है उसे बोलते हैं सानी मिस्रा सानी का मतलब ही दूसरा होता है जैसे हम कहते हैं कि आशुतोस जी का कोई सानी नहीं है तो यानि इनके जैसा कोई दूसरा नहीं है तो सानी का मतलब ही दूसरा होता है उसे हम सानी मिसरा कहते हैं लवज कुछ भी नहीं है बात सिर्फ वो उल्दू में कहने की है तो हम वो हमें आसानी होती है जब हम किसी जबान में कोई को जानन सीखना चाहें तो हम उसी जबान में कोशिश करें कि उसे समझें ताकि अब उसके अंदर जो पहला हम शेर कहते हैं एक घजल जो है एक घजल में पांच शेर कम से कम होने चाहिएं पांच साथ नो ग्यारा इस तरह से और नंबर्स में इसमें शेर होते हैं हालां कि मैं कोई बहुत इसका कायल नहीं हूँ मैं छे भी लिखता हूँ आठ भी लिखता हूँ लेकिन हाँ यह पांच से ज्यादा होने चाहिए अब इसकी क्या वज़ा है कि यह और नंबर में क्यों रखा जाता है यह मुझे भी नहीं मालूम है और मैंने बहुत लोगों से बात की इसमें से अपने मुक्तलिफ अपना सोचना है लेकिन यह कोई खास माने नहीं रखती कोई खास हमें महत्पूम नहीं है यह अब हम जो पहला शेर उसमें कहते हैं उसको कहते हैं मतला और मतला जो है उसमें काफिया तै हो जाता है काफिया आप समझते हैं आपकी शाय कि उसमें काफिये में काफी कमिया हैं काफिया एक basic line है जिसे हम rhyme कहते हैं हम किसी शायरी कोई भी एक शायरी हम अपनी बात करें कि मैं एक शेर सुना देता हूँ कि आपने अपने शहर की कुछ बात की थी मेरा वजूद भी कुछ इस तरह जहान में है मेरा वजूद भी कुछ इस तरह जहान में है कशीदा तीर है लेकिन अभी कमान में है कशीदा कहते हैं खिचा हुआ और खिचाव कशीदगी होती बात में भी कशीदगी होती है लेकिन यहां जो कशीदा लफस का इस्तेमाल हुआ है वो तीर के लिए हुआ है और ये बहुत कम इस्तेमाल होता है मेरा वजूद भी कुछ इस तरह जहान में है कशीदा तीर है लेकिन अभी कमान में है और यहां के लोग अलिफ बे तो कम समझते हैं यहां के लोग अलिफ बे तो कम समझते हैं अजीब शहर है अर्दू मगर जबान में है अब देखिए आपकी जबान में अर्दू तो आ जाती है आप कुछ कहते हैं मैं बड़ा परिशान हूँ परिशान तो अर्दू है हम कहते हैं अरे भाई वो बच्चे जा रहे हैं बच्चा भी तो अर्बी जो है फार्सी का वो बस्टेंड पे खड़े हैं ये भी तो अंग्रेजी का लब्ज है हम कहते हैं कि उसकी बस्ते में कितावें हैं बस्ता भी तो जो है ये फार्सी का शब्द है और उसकी कितावें जो है ये अरबिक शब्द है उसकी उसमें पैंसलें भी डाल रखी है उसने रंग डाल रखे हैं रंग क्या है रंग भी तो फार्सी का शब्द है पैंसिल भी तो अंग्रेजी का शब्द है हमारी जो जबान है वो एक mixed जिसको हम कहते हैं किसी भी देश में सभी देशों में तकरीबन एक mixed language को ली जाती है और ये कोई बुरी चीज नहीं है भाशा जबान का मकसद है मेरे विचार आप तक पहुचने चाहिए हाँ उनका एक स्कार होना चाहिए कि हम बिल्कुल जमीन पर ना उतर आएं जैसे कि आज कल हमारी जबाने उतर आई हैं ना हिंदी के ना उर्दू के रहे ल कि मैंने कभी शेयर लिखा था अब हमारे हम अपने बच्चों से अगर हम देखते हैं तो हम उनको हिंदी दे नहीं पाए लेकिन हम ने हम उनको अंग्रेजी भी नहीं सिखा पाए ठीक से मैं देखता हूं ये बात हालांके कुछ लोगों की बात चोड़ दें कुछ तो देखते हैं कि बच्चों में भाशा की बहुत परेशानी आ जाई है लेकिन हमें अब काम इस पर करना चाहिए कि हमें ये सब्जक्ट दूसरा हो जाएगा मुझे उस तरफ से उदर नहीं जाना चाहिए हम आएं गजल पर तो हम इसमें काफिया पहले तै कर लेते हैं मतले मे इसमें काफिया जैसे मैंने अभी आपके सामने ये शेयर पढ़ा मेरा वजूद भी कुछ इस तरह जहान में है कशीदा तीर है लेकिन अभी कमान में है इसमें जो काफिया है वो है जहान और कमान ये काफिया है और इसमें आन जो है ये राइम है अब इसमें आप जहान जो मकान जोड़ते हैं तो ये सब कुछ इसके अंदर ये सब तमान काफिया आएंगे लेकिन अगर आप इसमें आपके इसमें एक शीर आए था उसमें सामान को आप समान सामान जो है सामान इसमें काफिया नहीं आएगा क्योंकि सामान जो है वो सा के साथ आ रहा है सा मा न और क मा न यहाँ वजन का फरक आएगा वजन जो जिसको हम बोलते हैं बहर बोलते हैं यह मात्राओं का के है हम एक जैसे हम हम बोलते हैं का, का जो है क एक अक्षर है, लेकिन जब उसके अंदर एक अलिफ और लग जाता है, यानि हम एक आ की मात्रा लगा जेता है, उसमें एक स्वर जोड़ गिया, एक स्वर जोड़ने से वो दो हो गया, इस तरह से यह गुरू हो गया तो हमें इसको एक गुरू के तरह से लेना चाहिए और लगू जैसे हम ना लिखते हैं कि ना ना वो ना ऐसा करे तो अगर हम ऐसा ना जोडते हैं उसमें अगर हम अलिफ लगा देते हैं या मातरा लगा देते हैं स्वर वो बलत हो जाएगा उर्दू में ना को नहीं बोला जाता है सिंगल लगू के रूप में लिया जाता है लगू और दिर इस से ये मात्राओं की एक रिदम जो है इसको हम किते हैं बहर और बहरें जो हैं ये आम तोर पर कुछ लोग मानते हैं कि अठारा बहरें आम तोर पर चलित हैं तो बहरें तो बहरें तो बहुत ह बनाते हैं तरह तरह के तरन्म बनाते हैं वैसे ही बहरे हैं लेकिन अठारा बहरें जो हैं उसी में सब समाहित हैं इससे बाहर कुछ नहीं है सब इसी के अंदर समाहित हो जाते हैं कुछ लोग इसे 32 भी मानते हैं अब इसमें उसके बाद घजल में मतले के बाद ये तो हुआ अच्छा एक इसमें रदीफ है, एक इसमें रदीफ ये है कि जो है, में है, जहान में है, कमान में है, जबान में है, में है जो है ये रदीफ है, रदीफ किसको कहते हैं, रदीफ कहते हैं पीछे चलने वाले को, पीछे चलना रदीफ, और रदीफ का मतलब ही ये है कि जो काफिया जो है उसका नियम का पालन हर शेर में किया जाएगा हर शेर जो है वो एक मैं आपको एक कोई भी एक अपनी गजल निकाल कर उसका एक आपको हाँ मैं इसमें आपको एक इसको रदीफ जो है उसका और काफिय का मैं आपको बता देता हूँ देखिये मतला सुनिए के अगर चराप भी आन्दी से डर गए होते तो सोचिए के उचाले किदर गए हूँ अब इसमें सबसे इंपोर्टट है खयाल आप क्या कहना क्या चाहे हैं वो खयाल बहुत साफ और वाज़े होना चाहिए अगर चराव भी आंधी से डर गए होते आश्टोजी ये आप के लिए ले अगर चराव भी आंधी से डर गए होते तो सोचिए के उजाले की धरके होते पड़ी साफसी बात है हम चरावों की बात कर रहे हैं हम ऐसे लोगों की बात कर रहे हैं हम मदू जैसे लोगों की बात कर रहे हैं, हिंज जैसे लोगों की बात कर रहे हैं, वीनजी जैसे लोगों की, आप किसे डर्रे बैठे हैं, किसी ने आपको कुछ कह दिया, आप दिल से लगाएं, अपने सब छोड़ चाड़ के बैठ जाएं, ये चरागों वाली बात क्या है, वोगर चराग है तो रोशनी की बात करें ठीके हमें इन चीजों को देखना है अगर इसका शेर सुनिये अगर चराग भी आंधी से डर गए होते तो सोचिए के उजाले कि धर गए हो ये मेरे दोस्त, मेरे चारागर, मेरे अहबाब चारागर केते हैं डॉक्टर को अहबाब केते हैं आपके जो मित्र गण है ये मेरे दोस्त, मेरे चारागर, मेरे अहबाब न छेड़ते तो मेरे जखम भर गए हो यहां भी विचार देखिए कि विचार किस तरह से आया विचार जो हैं वो जखमों को एहतराम करते हैं ये संभाल के रखनी की चीज़ हैं हमारे जो दुख हैं इनको जाया न करें ये बड़े काम की चीज़े हैं ये बड़े काम आते हैं दुख जो हैं बड़ी दूर तक चलते हैं दुक्त ऐसे फूल हैं जो जल्डी मुर्जाते नहीं है, सुक्त ऐसे फूल हैं जो अभी रात को खिलेगा तो इनकी खुष्ष्भू बड़ी थोड़ी देर के लिए होती है लेकिन दुक्त की खुष्भू बड़ी दूर कत्याती है, ये शायरी का मानना, मैं शायरी की बाद कर रहा हूँ. अब इसके अंदर डर गए होते कि भर गए होते, भर गए होते, जो गए होते हैं ये है रदीफ, और डर जो है वो है काफिया, हर काफिया है कोई निगाह जो अपनी भी मुनतजर होती कोई निगाह जो अपनी भी मुनतजर होती तो हम भी शाम धले अपने घर गए होते हैं कोई निगाह जो अपनी भी मुनतजर होती तो हम भी शाम धले अपने घर गए होते अब यहां घर काफिया है यह इसी तरह से आएगा बिलकुल राइम के साथ आएगा बावजन आएगा यह घर जो है इसमें घर और रह यह दो लफजों के साथ जुड़कर बना है लेकिन घर क लखू रूप में लेते हैं और जब लखू इसके साथ जुड़ जाएगा एक लफज के साथ तो वो दीर्ग बन जाएगा घर जल्दी से नहीं भी समझ में आती कोई बात है मगर फिर भी आप मेरी बात को समझें जरूर जरूर इसको ऐसे ही समझें यह बड़ी आसान हो जाएगा तो र को हम जैसे हम कहते हैं नल न और ल दो लफजों से मिलकर बना है आशुतोची बेटे हैं इसके माहिर हैं यह बहु नहीं कहते हैं ना ला नहीं कहते हैं जबकि उसमें ला लगा हुआ है लेकिन हम बोलते हैं नल अल करते हैं ला के साथ स्वर नहीं लगाते हलंत होता है मैं ठीक करूं हर लफज के साथ हलंत है जो आखरी लफजे उसके साथ हलंत लगा हुआ है ऐसे आप तिल्गू जो है ति के साथ वही उनकी भी जबान में वही कानून है हमारी जो हिंदी और संस्कित भाशा है इसमें भी हलंत लगा होता है इसलिए उसके साथ स्वर नहीं है वो घर कहलाता है घर नहीं कहलाता घर नहीं बोलते घर बोलते है नाल नहीं बोलते नल बोलते है ऐसे ही इसके बाद ये प किते हैं मक्ता जरूरी नहीं है कि हम किसी घजल में मक्ता करें मक्ता जो है उस शेर को कहते हैं जिसमें शायर अपने तखल्स का इस्तेमाल करता है तखल्स जो है ये एक उपनाम है ये एक पैन नेम है जो के अर्दो शायरी में लाजम है अर्दो शायरी बिना तखल्स के नहीं होती जैसे मैं नफ संबालवी हूँ तो नफ संबालवी, जिगर मुरादाबदी, BILL IT, यह सब जो हैं, यह एक रवायती तोर पर जिगर उनका तखलुस है, मुरादाबाद के थे इसलिए जिगर मुरादाबाद थे अकबर इलाहबादी क्योंकि अक्बर उनका तखलुस था और इलहाबाद के थे साहर लुद्यानवी साहर का मतलब होता है जादूगर ये उनका तखलुस था उनका नाम अब्दुलहाई था लेकिन उनका तखलुस उनको अब्दुलहाई के नाम से कोई जानता ही नहीं मुझे भी नहीं मालूम था लेकिन उन्हें साहर लुद्यानवी के नाम से तो सारी दुनिया वाफिफ है उनसे बड़ा नाम तो कोई हिंदुस्तान का अभी है ही नहीं आसपास इस सदी का तो हमें जो काफिया जब इस्ते जो एं सॉरी हम तकलुस इस्तेमाल करते हैं जिस शे कि अचलिस हमें दो कॉल्ड बावता है उसे मकता कहते हैं वह आखरी शेर होता है आखरी शेर में मकता अगर तखल्स का इस्तेमाल मान लीजे नहीं कहा हम उसे बे मक्ता वजल कहेंगे मक्ता विहीं तो कोई बात नहीं इसमें कोई फरक नहीं पड़ता लेकिन ये एक रवायत है कि इसमें मैं आपको पढ़के सुना देता हूँ कोई निगाह जो अपनी भी मुनतजर होती तो हम भी शाम ढ़ले अपने घर गए होते अगर वो मेरी आयादत को आ गया होता आयादत कहते हैं बीमार का हाल पूछना अगर वो मेरी आयादत को आ गया होता तो दोस्तों के भी चेहरे उतर गए होते और हमें तो शौक के सुखन ने समेट रखा है सुखन कहते हैं कविता को हमें तो शौक के सुखन ने समेट रखा है वगरना हम तो कभी के बिखर गए और इसमें मुझका सुनिये के उन्हें भी मुझसे महबबत तो है नफस लेकिन अब यहां पर नफस का इस्तेमाल हुआ है तो इससे ये जाहिर है कि ये मक्ता ही है उन्हें भी मुझसे महबत तो है नफस लेकिन मैं पूछता है तो यकीनन मुकर गए मुकर गए हो ते क्या बात जामादूब ये घजल मैंने आपको एक घजल का चोटा सा एको उदारन पेशकर के बताया कि इस तरह से हम इसको बांगते हैं आपकी जो आप लिख रहे थे उसमें कहीं कहीं काफियों में दिक्कत है कहीं काफिय जो है वो है ही नहीं और सिर्फ रदीफ जो है जाते हैं पकड़ लाते हैं कच्चे आम तोड़ लाते हैं जब हम तोड़ शब्स इस्तेमाल करेंगे ये हमें मतले में पहला जो शेयर होगा उसी में तैह हो जाएगा किया इस्तेमाल करें ये हम कभी बैठेंगे तब इसको डिटेल में बताएंगे कि ये क्या उता क्या है किस तरह से ताफिया तैह हो लेकिन अगर हम ताफिय का आखरी लेना चाहते हैं या दो लवज दो अक्षर लेना चाहते हैं या चार अक्षर लेना चाहते हैं ये तैह ह मारा मतला तै करता है जो मतले में तै हो गया वो कानून आगे तक चलेगा ताकि तमान धरीकों भी उसको बदल नहीं सकते हैं इसलिए जब मतला लिखा जाए उसमें बहुत साथानी बरती जानी चाहिए है उसे बहुत सलीके और सोच समझ कर लिखा जाए कि हम क्या काफिया ले रहे हैं वही काफिया आगे बदल नहीं सकते हैं उसको इसलिए उसको आप पहले तो तै कर सकते हैं उसे इसलिए ये तै होना चाहिए कि आप क्या काफिया ले रहे हैं जान बचाते हैं तोली बनाते हैं शेहतूत तोड़ कर खाते हैं हमें एक जगे आप कहीं मकाम भी जैसे एक आपकी थी उसमें समान इमान के बाद एक जगे आया क्या क्या लफज आपने इस्तेमाल किया हमें यहां पर यह देखना है कि सामान और इमान के साथ क्या काफिया नहीं बने गा क्या जो है वो क्या के साथ या के साथ ही आएगा वो हर जगे क्या जो है जब हम आधा लवज हमने आधा का इस्तेमाल किया है इसमें अक्षर तो इसमें उर्दू में क्या है कि क्या को हम सिर्फ एक दीर्ग में काउंट कर लेते हैं प्यार प्यार प्या जो है ये दीर्ग में काउंट होता है र अलग से एक लगव में काउंट होता है दो एक में आ जाएगा हम दीर्ग को दो की जगए लिख लेते हैं और लगव को एक की जगए लिख लेते हैं इस तरह से क्योंकि वो दो हैं तो हम जो आधा है उसकी गिंती आम तोर पर नहीं हो लेकिन जैसे आप बोलते हैं प्रकाश उर्दू में प्रकाश कहने का कोई जरिया नहीं है लिखने का कोई जरिया नहीं है प्रकाश नहीं लिखा जा सकता परकाश लिखा जा सकता है परनाम लिखा जा सकता है ये हमें इसलिए प्रवीन हम हिंदी में बोलते हैं लेकिन जो जब हम इसे अर्दू में लिखेंगे तो ये प्रवीन हो जाएगा प्रवीन क्योंके इना तो है ही नहीं अर्दू में तो ये प्रवीन ही लिखा जा सकता है तो इसलिए आपको अर्दू वाले जो है अकसर तलाफुज में आप समझेंगे उसे पननसीशन में कि अर्दू वालों का तलाफुज जरा अलग होता है हम उन्हें ऐसा मानते हैं कि वो गलत बोल रहे हैं लेकिन क्योंके हम खुद गलत हैं हमारे जो प्रचलिक शब्द हैं जो हमारे प्रचलिक भाशाएं हैं वो इतनी गलत हो चुकी है कि हमें सही जो है वो घलत दिखाई देने लगा है ये बड़ी खतरनाक मैं समझता हूँ एक स्थिती बनती जा रही है जो हमें घ्यान देने की जरूरत है तो मेरा आप से अनुरोध यही है कि आप बहुत अच्छा लिख रहे हैं और इसे मुझा लगता है आप किसी के कहने में ना आएं अब रही बात मैं अभी एक सहाब बात कर रहे थे कि उनका नाम क्या है आशुतोष जी? किनका सर? डॉक्टर रविंद्र कुमार हाँ जी डॉक्टर रविंद्र गुपता जी मैं नमश्कार मैं मौफी चाहता हूँ कि मैं नाम थोड़ा सा उसमें में थोड़ा वो हुआ लेकिन उन्होंने एक प्रश्ण किया कि फिल्मों में और शायरी में क्या तालमेल है या वो कैसे इस्तेमाल करते हैं या इस पर वो चाहते हैं कि मैं कुछ अपनी बात कहूं या चाहते तो आशुतोष जी से थे उन्होंने मेरी तरफ सरका दिया कि फिल्म वालों से मैं क्यों बिगड़ू जो रिष्टे बिगाड़ने नफस बिगाड़े तो मैं तो कुछ फिल्मों के लिए बहुत अच्छी राय नहीं रखता आशुतोष जी मैं ये मानता हूं कि फिल्मों ने हमारे समाज को बहुत कुछ दिया है लेकिन अगर बहुत ज्यादा लिया हो तो हमें इस पर तो ध्यान देना ही पड़ेगा कि लिया ज्यादा है या दिया ज्यादा है मुझ़े यसा लगता है कि उन्हों ने समाज को निचोडा ज्यादा है और गंदगी हमें परोसी ज्यादा है कला के नाम पर परोसी है ये उससे भी दुकताई और मेरे पर लवज ही नहीं है, कोई लवज ही नहीं है आप समझ सकते हैं कि मैं किस हद तक फिल्म वालों के बारे में समझता हूँ एक अकेले जो साहिर लुध्यानवी एक ऐसा शायर था जिसने कभी समझगता नहीं किया अपने लेखनी में वो कहता था जो लवज है वो है आप किसी और शायर से लिखवा लिजिए, लेकिन मेरी जो नज्म है उस में वो शब्द वही का वही रहेगा, जो मैंने लिखा रहे है आपको मश्किल लगते हैं, आप किसी और से लिखवा लगए एक अकेला शाय, बाकी हसरत जैपुरी, शफिल बदाहिनी और तमाम नीरच, इनकी तो बात ही क्या कहें, नीरच जी से मैं मिला हूँ, बहुत अच्छे से मैं उनकी हायात में मेरी उनसे मुलाकात हुई दिली में, लेकिन यहां भी हुई अंबाला, S.B. कॉलेज में भी आय थ नीरच जी तो, लेकिन उन्होंने बहुत समझावते किये हैं, मैं एक अगर सिर्फ छोटे संख्षित में अगर ये बात कहूं तो मैं ये कहूंगा कि शायरी की घजल को या शायरी को काफी कुछ फिल्मों ने दिया जरूर है, मकबूलियत दी जरूर है, लेकिन उसका जो न का बयान करना भी मुश्किल है, कि उन्होंने आज अगर डॉक्टर वीने जी जैसे जो लोग हैं, नए लिखने वाले लोग हैं, जो भोशुश कर रहे हैं कि हम अच्छा लिखें, उनके लिए कि ये रास्ते कितने मुश्किल बना दिये हैं, ये डॉक्त वीने जी जानते है कि कितनी मुश्किल आती है, किसी जरा सी बात को समझने के लिए कहां जाएं किसके पास पूँछें किससे बात करें कोई है नहीं अगर आप Google करेंगे Google से आपको Computer की तो नौलेज बहुत सही मिल सकती है लेकिन शायरी, मुझे लगता है कि इतनी घलत शायरी की साइट्स बन चुकी है कि सही शायरी की जो साइट्स हैं वो बहुत कम रह गई है लेकिन जो लोग सुन रहे हैं मैं उनके लिए ये अर्ज कर दूँ कि एक रेखता रेखता.com ये बहुत एक अच्छी साइट है और अन्तमे में बस इतना ही कहना चाहूंगा कि अच्छी शायरी पढ़ें अच्छा साहित पढ़ें वो ढूंडना आपके लिए है मुश्किल ये पहचान करना मुश्किल है कि अच्छी शायरी और खराब शायरी में क्या फर्क होता है ये आपके लिए है बहुत मुश्किल लेकिन ये आपका दोर है आपको इस से गुजरना ही है ये आपकी नियती है इसको हम बदल नहीं सकते और मुझे लगता है अच्छा साहित सुनना, अच्छा साहित पढ़ना, अच्छा साहित लिखने के लिए सबसे एहम शर्थ है और मुझे आप अगर कहेंगे तो मैं घजल आपको सुना भी दूँगा, कुछ रंग बदलने के लिए बहुत बोर कर दिया है मैंने, मुझे लगता है ने ने, ने ने सर, जी, चलिए मैं आपको एक घजल सुना देता हूँ और मुझे लगता है आज चर्चा को तो यहीं खत्म कर लिया जाए, क्यों आशुतों जी, ठीक है? जी सर, बस इस, इसको जरूर सुनना चाहेंगे इस नजम को हाँ, घजल है, अब देखिए, अभी अभी आशुतों जी ने कहा विने जी के नजम आपकी सुनना चाहेंगे अब यहाँ मैं आपको बता दूँ के नजम और घजल ये दो चीज़ें होती है जब हम एक साहित्तिक मंच को चलाएंगे, तो हमें इन सब चीज़ों का पता होना भी बहुत जरूरी हो जाता है क्योंकि हम एक आधार शिला रखने के साधन तो बन ही गए हैं तो मैं इस बात को बड़ी बेबाकी के साथ आपके सामने रखना चाहूंगा कि नजम जो है, वो एक सब्जेक्ट होता है उपर से नीचों तक, शुरू से लेकर अंत तक एक सब्जेक्ट, एक उन्वान, एक शीर्शक वो एक ही सब्जेक्ट आएगा, अगर आपने उसमें तू कह दिया किसी को, तो वो पूरी नजम में तू तेरा ही रहेगा तुम तुम्हारा नहीं होगा, आप आपका नहीं होगा, ये नहीं हो सकता नजम में आप पहले आपका इस्तेमाल करें, फिर तू पर उतराएं, फिर बाद में फिर आप पर उतराएं, ये नहीं होगा नजम एक सिंगल सिटिंग में एक बात कहने जैसा है सिंगल सब्जेक्ट कर ठीक है जी और घजल क्या है घजल की एहमियत यह है कि इसके कोई भी दो शेर एक जैसे नहीं होते मुख्तलिफ सब्जेक्ट होते है शेर अपने आप में दो मिस्रों में कम्प्लीट सब्जेक्ट लिए वे होता है उसको तीसरे मिस्रे की या चोथे मिस्रे की जरूरत नहीं पड़ती कभी भी वो दो सब्जेक्ट में दो लाइन में उसको कम्प्लीट होना उसके पूरे सब्जेक्ट को उसकी पूरी कथा को पूरा होना बहुत जरूरी है तो ये घजल और नजम में फर्द है तो मैं घजल का राइटर हूँ और नजम में लिखता हूँ कुछ कभी वक्त पड़ेगा अब नजम में सुनाऊंगा आज ये घजल हाजिर करता हूँ ताजा घजल अभी लिखी है तो देखिए मतला सुनिए कि अब मतला समझ में आ गया है कि क्या मतला होता है और इसे आप बड़े ध्यान से सुनिएगा कि इसमें काफिया और रदीफ कैसे इस्तेमाल होती है और फिर उसके बाद काफिया कितनी तरह के रंग लेता है लेकिन उसमें एक आत्मता होती है वो एक तरह से चलेगा उसका रंग जो है उसके जो उसका स्वरूप है वो बदल नहीं सकता है मतला यह है कि बेसब आवारगी प्रोड़ी बहुत पहले से बेसब आवारगी थोड़ी बहुत पहले से थी यहां मैं बताता चलूँ के थोड़ी बहुत पहले से थी यह इतनी बड़ी रदीफ है यह पूरी रदीफ कहीं बदली नहीं हो सकती इसका यह नियाद है आवारगी जो है यह काफिया है इसमें की जो लास्ट में आ रहा है वो इसका काफिया है बेसब आवारगी थोड़ी बहुत पहले से थी अब जो हालत है मेरी थोड़ी बहुत पहले से थी आरजुए सरकशी हालां के अब भी कम नहीं सरकशी, सरकटाना या विरोध करना अर्जुए सरकशी हालां के अभी कम नहीं खुद से अपनी दुश्मनी थोड़ी बहुत पहले से ती जवा अब आप देखें के जो थोड़ी बहुत पहले से थी ये आपकी बात को वाज़े कर रहा है स्पष्ट कर रहा है और ज्यादा आर्जुए सरकशी हालां के अब भी कम नहीं खुद से अपनी दुश्मनी थोड़ी बहुत पहले से थी तुझ से मिलकर आँख भराई नहीं ये भी नहीं तुझ से मिलकर आँख भराई नहीं ये भी नहीं मेरी आँखों में नमी थोड़ी बहुत पहले से थी मेरी आँखों में नमी थोड़ी बहुत पहले से थी ऐ मेरी फाका कशी अब तुझ पह क्या इल्जाम दूँ फाका कशी भुकमरी को कहते है ऐ मेरी फाका कशी अब तुझ पह क्या इल्जाम दूँ जिन्दगी में तो कमी थोड़ी बहुत पहले से थी मेरी पादा तक्रीम अब तुझ पे क्या इल्दाम दे जिन्दगी में तो कमी थोड़ी बहुत पहले से थी और ये शियर खास तोर पर मुलाज़ा करें कि मुझ पे क्या एहसां कि सहरा ने मुझे क्या दे दिया गोटों की प्यास मुझwid排 एसा यह मेरी तशनालवी थोड़ी बहत पहले से थी एक बला की तीरगी थी čार सू तारी मगर तीर्गी केते हैं अंधेरे को तारी होना फैल जाना एक बला की तीर्गी थी चार सू तारी मगर जहन में एक रोशनी थोड़ी बहुत पहले से थी जहन में एक रोशनी थोड़ी बहुत पहले से थी मैं फरेवी भी नहीं कहता उसे खाकर फरेव मैं फरेवी भी नहीं कहता उसे खाकर फरेव मुझ में ये सादा दिली थोड़ी बहुत पहले से थी मुझ में ये सादा दिली थोड़ी बहुत पहले से थी मुद्दतों के बाद आया है घजल कहने का फन हाँ रगों ने शायरी थोड़ी बहुत पहले से मुद्दतों के बाद आया है घजल कहने का फन हाँ रगों में शायरी थोड़ी बहुत पहले से थी ऐ मेरी वहशत ले खुश हो कर लिया मैने कबूल मुझ मेरी वहशत ले खुश हो कर लिया मैने कबूल मुझ में ये दीवानगी थोड़ी बहुत पहले से थी आया मेरी वहशत ले खुश हो कर लिया मैने कबूल मुझ में ये दीवानगी थोड़ी बहुत पहले से थी और जिसको आखरी शेर कहते हैं मक्ता कहते हैं आखरी शेर तो ये जो मैंने सुनाया अब जो जिसको हम आखरी शेर कहते हैं वो होता है मक्ते से पहले वाला और मक्ता जो है वो ये है कि मुझे में ये दीवानगी थोड़ी बहुत पहले से थी अब नफस की दास्तां भी ना मुकमल है तो है अशुतो जी अब नफस की दास्तां भी ना मुकमल है तो है कहानी अनकही थोड़ी बहुत पहले से थी वाँ क्या बाद क्या खबात है नामकमल है तो है हर कहानी अनकही थोड़ी बहुत पहले से थी मुझे क्या ऐसा कि सहरा ने मुझे क्या दे दिया ये मेरी तशना लवी थोड़ी बहुत पहले से थी बहुत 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 बहु कि ये जो इस तरह का आभास मैसूसियत है वो कहां से कैसे आती है कहां हमारे भीतर वो छीपी हुई होती है और ये जो हम ये जो कारिक्रम आज मैडम मधू ने किया है वो इसी दिशा में है कि हम लोग इतने किसम वेदन शील तो हो जाएं इतना तो महसूस करना शुरू कर दें कि हम पता हो कि हम जिन्दा भी हैं हम इंसान भी हैं और आज जो डॉक्ट साब ने बातें कहीं है और डॉक्टर बेने जी से जो बात शुरूआत हुई उन्होंने कितने सारे पक्ष जो है उनको हमारे साथ सांझा किया अपने रचनों में उन्होंने जो कुछ पेश किया है जिन्दगी के कई रंग उन्होंने हमारे साथ सांझे क हैं वो वाकिय प्रशंसा के योग्य हैं और वाकिय उनसे कई और तरीकों से आज परिछे हुआ एक टीचर के रूप में तो था ही लेकिन उनकी कविता को उनके सीधे रूप से सुनने से आज पता लगा कि उनके भीतर जो एक जीवित रहने वाली संवेदनाई हैं वो कैसी है ये आज एसास भी हुआ तो उसके लिए वाकिय आपको साधुवाद है बहुत बहुत उसके लिए मुबारक है और पर जो डॉक्टर नवसमवालवी उनकी तो बात ही क्या है उनसे बात करना अपने आप में बहुत बड़ी उपलब्धी ही होती है आप लोग ये देखें कि जब तक इस तरह के लोग महसूस करने वाले नफीस लोग जब तक नहीं हमारे साथ चुड़ेंगे तो हम लोग संबेदनशीन नहीं हो सकते और आज सबसे बड़ी मुश्किल है कि आदमी अपनी संबेदनशीन का खोग उसमें खो दी और ये इसलिए भी खो दी कि क्योंकि उसके पास सही भाशा नहीं है भाशा बहुत खैल गई लेकिन सही भाशा नहीं है उसको पता ही नहीं कि उचारण कहां क्या करना है कौन से शब्ड को कैसे बोलना है संस्कित में तो इस बात के उपर बड़ा जोर होता है कि भाई तू थोड़ा सा व्याकरन पढ़ ले नहीं तो ऐसा ना हो कि स्वजन को स्वजन कहते हैं आपको बीच में मैं बात कर सकता हूँ आप तो हम बात के दिखर हैं जैसे आप कह रहे हैं कि समेधन शीलता इसलिए खो गई क्योंकि भाशा में हमें परिशानी आ रही है और भाशा से थोड़ा लोगों का जुड़ाव कम हो गया है या भाशा को समान के गिस्टिक से देखना जरा कम हो गया है कुछे ऐसा नहीं लगता मुझे ये लगता है समवेधन शीलता जो है वो तो हमें समाज से आदे समाज में भाशा कैसी भी हो पहले भी लोग जो थे गाओं की भाशा में बात करते थे मुझे अपने दादा जी की याद है कि मैं कभी उनके पास बैटा था लेकिन मुझे हर्फ वहर्फ उनकी हर बात याद है और जब आप मनन करते हैं जैसे आप कंप्यूटर के उपर ताम करते हैं तो आप कंप्यूटर एक्सपर्ट कहलाते हैं जब आप संस्कृट के प्रोफेसर होते हैं तो आप संस्कृट के एक्सपर्ट कहलाते हैं जब जरूरत होती है तो आपके सामने कोई भी नहीं बोलता आप उस पर, क्योंकि इतना आपने गहन अध्यान किया है, ऐसे ही विचार है, आपकी फिलोसफीज हैं, जिंदगी की, शायरी के लिए ये बहुत जरूरी है कि आप जिंदगी की फिलोसफीज को उसके दर्शन को समझे, हम लोग मॉल्स के लोग नहीं है, हम लोग बीच पर ज हो जाने वाला आजमी, अगर मैं बीच पर गया, मैं ऐस्ट्रेलिया में था, वहां मैं जब भी बीच पर जाता था, तो मैं अपनी बच्चों से कहता था, तुम जाओ मुझे छोड़ दो भूल जाओ, मुझे मैं हूँ भीखिने, यानि हम क्या हैं, हम उस असीमित्ता के अं चींजा है, अच्चा इंतान होना बहले है, बाकी सब बात ने है, तो यह मेरा कहना है, संजीत की हैसास हिस्सियत, जिसको हम कहते हैं कि जो सेंसितिविटी है, यह हिस्थियत जो है, यह हमारे समाज में ही कम होती जा रही है, और इसके लिए बहुत सारे कारण है, जो उस strength हम मैं मानता हूं कि फिल्मों का एक बहुत बड़ा रहा हूं जिन को हम कभी मांख नहीं कर सकते मैं ये बात एक ऐसे लेवल पर ये बात कह रहा हूं जो मैं हर जगे इस बात को कहने को तयार हूं ये जदो जहल ये हमारा एक लड़ाई है ये हम जैसे लोगों की आशुतोस जैसे लोगों की हम जैसे लोगों को इकठा होकर इस लड़ाई को लड़ना है और ये बात को सम्ठाना है कि हर चीज को हम उन्हें खुदा नहीं बना सके हलाएं कि मेरे बहुत अच्छे दोस्त हैं फिल्मों में जो लिख रहे हैं आज भी लिख रहे हैं और वो शकीलाजमी खुद क नीचे हैं जहां से हमारा स्थ शुरू भी नहीं होता है यही बात है कि पॉपलर म्यूजिक पॉपलर पोईट्री के नाम पर हमने सब कुछ डिस्टॉर्ट कर दिया विकृतियां इतनी ले आए हैं इसलिए मात मैं यह कह रहा है कि भाशा एक ऐसा मात्यम है अगर हम उसको ठीक करने असान भाशा बनाने की जुरूत नहीं है जब आपके विचार सुक्षम होंगे भाव व्यापक होंगे तो आपको भाशा भी उस तरह की चाहिए की और वो हमने अपने कोर्सिस से निकाल दी आम बोलचाल की भाशा में निकाल दी और मैं आपकी बात से सहमत हूं कि हमार दो पड़े लिखे टीचर भी आपसमें बात करते हैं तो कितनी गलत सेमियां पैदा होती है और कितनी बार उनको कहना पड़ता है यार मेरे कहने का यह मतलब नहीं था यह ज़्यादा पढ़ने लिखने के बड़ा ड़बड हो गया है लेकिन वाके आज का जो यह चर्चा र और इसने हम लोगों के एक डिरेक्शन दी है कि भाई किस तरह से भी देखना चाहिए समझना चाहिए महसूस करना चाहिए और कहना आना चाहिए तो आप लोगों ने जो कुछ आज सिखाया वो वाकिक प्रशंसा के योग्य है उसके लिए बहुत-बहुत सादू बाद है औ और यह उद्धियम बाकी टीचेश भी करते रहें हो स्वैम भी करते रहें तो मैं चाहूंगा कि मैडम मढधू आप सुदे हैं जी तो ओबर टो यू यह सर आपकी प्रेंटा है तर्ग्या प्रेंटा नहीं आप जानते हैं, ये आपका बड़पन है, कि आप इस बात को कभी स्विकारते नहीं है, पर ये मैं हमेशा कहना चाहूंगी, कि आपके साथ बात करना, और डॉक्टर विजे शर्मा, उनके साथ बात करती हूं, मैं डॉक्टर नफस अंबालमी, डॉक्टर विने गोईल, मुझ तो हमेशा ही मैं कहूंगी, जब मुझे प्रोफेशनल लेवल पर या किसी भी तरह से किसी भी एक मेरा मनोबल गिवनी लगता है, तो सर हमेशा उसको घाते हैं, कि किस तरह से करना है, चीजों को मेरा मार्ट बश्यम करते हैं, और जो मैं हमेशा कहते हूं, कि शरीर के साथ- कि आप बिल्कुल मेरी मान से खुराक हैं और मैं यह चाहती थी कि कि इस तरह से हम बिने सर को इनवाइट करना चाहते हैं तो मुझे बहुत ही हर्ष हुआ कि बिल्कुल हम यह करते हैं और स्टूडेंट साके इस चीज को समझे जो अभी नफस ने भी कहा है और आशेतो ने कहा कि ये कही न कही सर गिरता ही जा रहा है जो जैसे अब हम teaching profession में हैं अभी नया सत्र हमारा प्रारम होने जा रहा है तो बिल्कुल जब पहले साल में हमारे पास जब बच्चा आता है तो आप यकीन मानिए मुझे बहुत दुख होता है इस बात का कि उनको अपनी सभ्यता, संस्कृती, भाषा उसका बहुत ही कम जान है आप देखी मुझे कम से कम मैं कहूंगे कि मेरा विशय जो है वो संगीत है उसके पावजूत मुझे कम से कम 15 से 20 दिन जो उनकी क्लास है वो इस तरह से लेनी पड़ती है कि वो अपनी भाषा को समझे उन तो आप इंग्लिश के पीछे मत भागिए क्योंकि इंग्लिश नहीं आ रही है तो कम से कम हिंदी तो अच्छी बोलिए किसी साक्षात कार में आप जाएंगे तो आप हिंदी अच्छी बोलिए तो सर एक बहुत ही बहुत बेसिक चीज है आप देखिए हमारा वंदे मातरम जो है हमारा राश्ट्रेगीत है बीए प्रथम वर्ष में बच्चा आता है उसको यह नहीं पता है राश्ट्रेगीत कौन सा है अगर अगर किसी को पता भी है तो आप गाने को कहिए दो लाइन साती होंगी इस जिसको दो लाइन से आगे आता होगा तो वह गलत है जिससे मैं मानसिक रूप से मुझे बहुत ही हर्ट फील होता है मुझे बहुत ही जादा कि बच्चे जो हमारे बेसिक जो हमारे संसकार है मैं सब मैं विद्या भारती से भी जोड़ी हुई हूँ और यही एक कारण है जो मैंने इस साल संसकार भारती को जोईन किया है कि कम से कम अपने कॉलेज लेवल पर और संसकार भाति के ज़दिये स्कूल लेवल पर बेसिक से जाके बच्चों को अपनी भाषा का अपनी संस्कृति का कहीं न कहीं अगर एक चीज भी हम कुछ सिखा पाएं तो शायद हमारा एक अध्यापक होना सफल हो जाएगा और जो आशेतो आप हम कहां से शुरू हुए थे आप जॉइनिंग जब हमारे यहाँ पर पार्टिसिपेंट से और अब देखे कितने पार्टिसिपेंट से हम सब लोग अपनी स्क्रीन पर देख सकते हैं तो जो अभी हम बात कर रहे हैं वो वही चीज यहाँ पर बिल्कुल आप देखे चरितार्श हो रही है मुश्किल से मेरे दस बच्चे रह गए हैं दस भी शायद में जादा कहा रही हूं आठ साथ बच्चे रह गए हैं जिनको जानना है कि उर्दू क्या है गजल क्या है संकृति क्या है बच्चे इंट्रस्ट लेना ही नहीं चाहते हैं तो अब हम इसी में ही जो अब हम 20-25 लोग हैं इसी में मैं मानती हूं कि यही हमारी सफलता है और और सफल बनेंगे जब यहीं पर हम 50 होंगे किसी भी सत्र के अंतियम सत्र में जब हम किसी कारेकरम के इस तहरे के किसी कारेकरम में जब हम 50 होंगे तब मुझे लगता है मेरे दोनों बच्चे को मैंने जॉइन किरा है वो बहुत अच्छा उर्दू नहीं अब चोटी जो है वो एक में है और वो मुझे नहीं लगता कि बहुत अच्छा उर्दू जानती भी है जितना समझती है मुझे बहुत अच्छा लगा कि जो विनसर अपना प्रस्टूती दे रहे थे तो वो अपने हिसाथ से चाहिए वो उसमें एप्रेशेशन कमेंट में दे रहे थी तो थोड़ी थोड़ी कुरूशे से तोड़ी थोड़ी जी से मैं आपसे ये इस बात पर जो आपने उर्दू की बात की मैं सभी लोगों से एक आग्रा करना चाहता हूँ कि वो मुझे देखें और एक मिसाल की तरह से समझें कि मैं पूरी दुनिया में उर्दू का शायर कहलाता हूँ मैं इस बात को आप सबके सामने तसलीम करता हूँ कि मैं बाकाइदा उर्दू की कुछ बहुत ज्यादा तालीम नहीं ली है हाँ कुछ मैंने ऑनलाइन कोर्सिस बगरा की ये जरूर है लेकिन आपका शौक और आपका जो आपके अंदर का इश्क है जब तक वो जिन्दा नहीं होगा आप नहीं जाता है कि कुछ समझ तो इस बात को भी हमें नजर अंदास कर देना चाहिए कि हमें उर्दू नहीं पढ़ाए जा दी हम इसलिए क्योंकि उर्दू का ऐसा माना जाता है कि हम उसको लेखनी से पहचानते हैं उसकी और इसलिए हम उसको ऐसे कह देते हैं लेकिन जो आप बोल रहे हैं ये भी तो उर्दू है भी मैंने आपको सब एक्जेम्पल दिये ले तो मुझे मैं कोई उर्दू पढ़ा हुआ आदमी नहीं हूँ और मैंने तो हिंदी भी नहीं पढ़ी बहुत ज्यादा मैं साइंस का स्टूडेंट था डॉक्टर बन गया उसके बाद डॉक्टरी ही करता रहा तो ये तो अपनी जहनियत और आप से अपने शौक जो हैं वो आपको फिशा अपने आप देते तो आप अपना चिराग जिलाए रखें क्या पता कि कहां और कितने चिराग और रोशन हो जाएं आप से चलिए धन्यवाद ज्यापन के लिए हिंदी भाग की अध्यक्षा और हमारी प्र अपने अपने अच्छे कारे करम के लिए सबसे पहले अच्छा कारे करम के लिए अपको टोक रही हूं अपकर आप कैमरा आउन करेंगे तो सब देख भी पाएंगे आपको नमस्कार आप सबको और डॉक्टर विन जी से मैं मिली हूई हूँ और प्रभावीत और जब परही बार उन से मिली थी तो एक जज्जमेंट में हम दोनों इकठे गए थे और आप से मेरा परीचे हुआ और सच्छे लेके आज दक आपकी उसमृतिया में साथ हैं और आज ब सब सुनकर और हमघे सब दो लोग दोनों जो हें वो हिंदी सहीते से नहीं है इतर सहीते से हैं डॉक्टर है और विने जी सौफ्ट्वैर इंजिनियर और कंप्यूटर के विद्यार थी और क्या को हमें सिक्षक लेकिन उसके बाब जूद इतना सुन्दर कारेक्राम आप दो अम्बाल्वी जी की तो एक-एक कहते हम गजल क्या अन्वाजम क्या चब हम पढ़ रहे थे मदू जी ने बेजा एक-एक लाइन जो है वो इतनी हमें अपनी हमें अपनी आप खींच रही तो ऐसा लगा था कि सच में हमें वे उदुजरूग सेखना जाहिए तो और डॉक्टर कर के इच्छा हो एक तो आपने बहुत सुंदर तलिकार्टी को भी लिया जीवन को भी लिया और तक कि अपने रोजमर्रा जो हमारे गर्ज होते हैं उसरे के साथ, वह भी बहुत सुन्दर तरीके से आपने व्यक्त किये और इसके साथ-साथ भाषा को देखो, बिल्कुल आशुतोंशी के साथ में सहमत हूँ कि भाषा का स्तर पहले से आम हुआ है, तो आम का मिन्थ, जो हमारी बोल्चाल की भाषा है वह बहुत ज्यादा ऐसी होगी कि ना हम उर्दू जानते हैं, ना हम हिंदी जानते हैं, या ना हम इंगिश्च जानते हैं, इतना मिश्रन हो गया है कि शुदता की कमी के कारण है, लेकिन ये बात मुझे बहुत अच्छी लगी कि दर्शन ठीक होना चाहिए, ज़र हमारा द जब हम देखते हैं, तो देखो हाशा उनके आगी बड़ी अपने आपको देनी है समझते है, जैसा वो चाहते है, इसको तोड मरोड के वैसा परस्तुत कर देते हैं, जजा करना चाहते हैं, तो यहां पर आप रोगों ने भी विने बात को बहुत सुंदर दंसे रखा, और म अधरी बड़े शायर के साथ हमें आज मिलने का मुका मिला और एक यंग कभी के साथ मिलने का मुका मिला, और यह उमारे बत्तों के लिए नहीं हमारे लिए भी बड़े प्रेहना सोच हैं, और Ambalvi Sir, आप से तो में जरूर गुजारिश करूँगी कभी जरूर हमें कारियशा मुका जरूर हमें इस साला लगाएं दो-तीन दिन के हमारे लिए कि हम थोड़ा साथ हमेदन थेल हो सके इन शब्दों को फ्कड़ सके और आपके साथ जिरूर वैताल से बागारे विचर में रिक वेस्त किया है, Sir को मैंने ओरुराइड रिक्वेस्ट किया है, Sir ने हमें प्र तो मैंने पूरा सुना लेकिन हम जरूर करो करेंगे हमकी ऑफ-लाइन हो पाई है अगी अगी ऑफ-लाइन हो एफ-लाइन हो जारी है और विने सर् आपका भी बहुत जन्य बाद आज के सिर्शाला वह लाज के शख्षियत के कारण ये बहुत सुंदर बन पाई है हमारी और से ड़ु खनियावाद करते हैं आश्डोषिर का भी साने के पहुत बहुत दनियावाद करते हैं को समधिते हैं रहना चाहिए था कि हमारी के नीडिये दुम्राते हैं जाहिए ताकि हमारी जो surfing पड़ी रहती है यह जा है तो ऐसी प्रेड़ना मिलती रहे तभी समाज स्वस्त्र रहेगा बहुत बहुत जल्दी ही एक मुशायरा और रखते हैं तो दिन उसके लिए थोड़ा तयार कर लेंगे कोई जो थोड़ा मौसम जब ठीक हो जाए और पंदर दिन बहुत अच्छा सा हमें कारक्रम रखें मैं जा रहा हूं नौ को मुझे जाना है जलंदर आप में से कोई भी चलना चाहे मुशायरा देखना सुनना चाहे नेशनल लेवल का है तो मेरे साथ जल से जीन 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 तो बस एक आखरी निवेदन ये है बहुत बहुत धन्यवाद मैम मैम एक आखरी निवेदन ये है कि ये बात यहीं पर रुपनी नहीं चाहिए आज हमें डॉक्टर विने मिले हैं हमें और भी गुणई लोगों को ढूंड़ना है क्यों हम गुणईयों को ढूंडेंगे तो निश्चित रूप से उनकी क्रिपा हमारे पर होगी हमारी चेतना कि मिलता है किसी भी फील्ड का तो निश्चित रूप से हमें बताएं हम उनका संबान करेंगे उनको आदत पूर्वक आमंत्रित करेंगे और जो जितनी हमारी क्षमता है उतना हम अवश्य सीखने की कोशिश करेंगे लेकिन उनके बारे में हमें सूच ना मिलनी चाहिए क्य ना के गुणी व्यती को बलाते रहें संबेदल शुट व्यति को बलाते रहें और सिर्फ बाती लिए जिम्मेदारी भी मैं लेका हूं आप तो मैं आप उसे मिल बादूँगा जिनको आप ला सकते हैं और जिनसे हमें बहुत चुछ सीखने को मिल सकता है तो आज कारिकरम यहीं समाब करते हैं जि ति तो धन्यवाद डौक साथ बहुत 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 भी का थेंक्यूज शुक्रिया थैंक्स लौट से थैंक्स लौट से और अपनी रिचम की सूचना ज़रूर देते रहा करें जी सर बिल्कूल मिल्कूल हम एक शहर में रहते हैं विन जी कभी मिए और आसके पार नहीं हैं कभी आएं आप हाँ मैं यहीं रहता हूं जरूर जरूर तो हाँ यही मैं उनसे कहने लगा था कि देखो आज की यह बहुत बड़ी सफलता है दो सफलता हैं एक तो आप दुनों के आपसका मुलाकात तो इस इसके तुरूर से इसको शफल जरूर बनाएं और दूसरा हम लोगों का जो अनुभव हुआ है तर इसमें टैक्टरी का कान कर सकते हूं कि मैं नंबर एक्स्टेज दोनों के कर दोगे बहुत अच्छा रहे गां दोनों को मिलवाएं जरूर ठीक है सर्थ बहुत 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 धन्यवाद धन्यवाद थैंक्यू एब्रबन थैंक्यू सो मच मैडम रिकॉर्डिंग आफ कर दीजे रिकॉर्डिंग मैडम आफ करा दें